गीता अध्याय 15 के श्लोक 16 सत्र में तीन प्रभु बताए है ये तीन प्रभु कौन हैं? किस प्रभु की शरण में जाने के पश्चात जन्म और मरन समाप्त हो सकता है? तीन प्रभु में सबसे उत्तम परमात्मा कौन है? कैसा है? उसका क्या नाम है? इन सभी गूर रहस्यों को जानने के लिए अवश्य सुनिये जगत गुरु तत्वदर रशी संत राम पाल जी महराज के अमृत्वचन परमृता प्रमात्मा पूर्ण ब्रम स्रुछटि रचनहार हम सभी आमारे परमृता वो परमण सर्वु क्सर ग्रम हम सभी के हितेसी हैं उन्हीं की करपार चीथ आप जी सत्संग सुन रहे हैं बुनात्मों इस विश्वे में सत्संग नहीं है जैसे नकली दुकाने खोल दी जाती है औरिजिनल नाम रखके जितने भी आप जी सत्संग सुनते हो देखते हो जिनके विश्वे में आप जानते हो वहां सत्संग नहीं है पुनात्मों एक बार आप जी को ऐसा लगता है जो पर पर्थम बार कोई पराणी इस दास के ये कटू वतन सुनता है सच्ट वतन कटू तो इस लिए लगते है के ये सच्चाई है और आम व्यक्ती भी इस बात को कहा करता है वह सच्चाई कडवी होती है जैसे जब गोरखनात जी को परमात्मा परमेश्वर कबीर देव जी मिले थे उनकी वारता हुई थी तब परमेश्वर ने कहा था के गोरखनात मैं सबन का गुरुआ मैं सब का गुरु हूँ जगत गुरु हूँ मैं सब को ग्यान देता हूँ गोरखनात जी ने कहा कि तुम्रा वचन मुए लग गए कडवा कि ये बात आपकी मुझे कडवी लगती है अच्छी ने लगती आप कहते हूँ मैं सब का गुरु हूँ परमेश्वर ने कहा कि कडवा लगए सो मिठा हुई हमरी बात पतिज़ ज़ए फिर गोरखनात जीना अपने सिद्धी दिखाई थी परमातमान उसके सिद्धी को समाप्त कर लिया था क्योंकि परमेश्वर के सामने ये खिलोने वाला खेल नहीं चलता तब गोरखनात जीने चर्ण पकड़ दिये थी उस परमपता परमेश्वर की और सच्चाई को सभी कार कर लिया था तो पनातमा ये दास जो पर्थम बार ये सुनता है कोई ये कहता है कि किसी के पास सत्संग नहीं है बिरमा विश्वर महिस भी अग्यानी है इनको अध्धात में ग्यान नहीं है ये जितने भी रेसी महरेसी होए हैं सत्यूग से लेकर आज तक ये सभी वेद ग्यानहीन थे अग्याने थे अब ये बातें मानो समाज के गड़े उतारना ये आसान बात नहीं है लेकिन बहुत आसान हो गया है आसान किस ने बना दिया परमेश्वर कबीर देव जी कि वचनों ने बना दिया इस काल से कहा था काल ने परमातमा से प्रार्थना की थी कि चार युगों में जीव थोड़े ले जाना चौथा युग जब कल युग आवे तब तव सरन जीव बहु जावे ऐसा वचन हर मोई दीजे तब तुम गवन संसार ही कीजे प्रमातमा ने तथास्टू कह दिया था फिर जब तथास्टू कह दिया प्रमेश्वर ने तब काल ने कहा था कि आप कल युग में कितने जीव ले जाना ये छूट दे दी फिर काल ने कहा था कि कलियोग में मेरे दूट जावेंगे संत बनके और पूरे विश्व को भरमित करतेंगे सचकंड और सतलोक का ग्यान बताके नकली नकली ग्यान देंगे जुठे ग्यान जुठा ही नाम और सभी को अपने साथ लगा लेंगे और बाद में आपका अंस जावेगा कबीर परमातमा से कहा था कि बाद में आपका दास जाएगा तब कोई भी आपके दास की बात नहीं सुनेगा क्योंकि मैंने सभी को कोई तीरित पे कोई मूरित पे कोई मंदिर में कोई मस्चिद में कोई गुरुदवारे में या इन अकली संतों के साथ खट कर दूगा तब परमिश्वर ने कहा था कि कलियुग में मैं अपने हंसों को अपने हिसाब से निकाल लूँगा तू अपना काम कर मैं अपना करूगा तो इस कलियुग में परमिश्वर ने या बिचली पीडी के लिए खेल खेला था धरमदास तो एलाख दुहाई ये सार सबद कहीं बार ना जाई सार सबद बार जो पढ़ ही बिचली पीडी हंसमी तरही फिर दूसरी बार कहा कि धरमदास तो लाख दुहाई एक धरमदास नाम की अच्छी आत्मा थी श्रिश्ट आत्मा जिनको परमात्मा अपने विद्धान अनुसार मिले थे का था धरमदास तो लाख दुहाई ये मूल ग्यान की तबार ना जाई तत्व ग्यान मूल ग्यान तत्व ग्यान ये तत्व ग्यान बाहर जो पड़ी तो बिचली पिड़ी हंसनी तरही और इस मूल ग्यान को तब तक छुपाई जब तक ये सब पंथ ना मिट जाए तो पुनात्माओं प्रमात्मा ने आदिश दे दिया था अपनी पैरी आत्माओं को कि इस तत्व ग्यान को और इस सारसबद को अभी सारवजनिक नहीं करना आप किसी भी संथ पंथ से जो नकली संथ हैं और सत लोग सचखंड के ठेका ले रखा है इनोंने ये रादा स्वामी पंथ इसी की प्रांच है जै गुर्देव पंथ ये सच्चा सोदा शर्षा जगमाल वाली दिल्ली में करपाल सिंग आसरम वाले ठाकुर सिंग वाले ये ताराचंद जनोद भ्यानी वाले ये सारे एककुवा का पाणी है सारे नकली नाम इनका जुठा ग्यान तो ये सभी बात तो बनाते हैं सतलोकिर ग्यान को ना कख भी इनको कैख है भी याद नहीं अध्धात्मी ग्यान का इनको कैख है भी याद नहीं तो प्रमेश्वर ने कह था कि इस मूल ग्यान को छुपा के रखना अब किसी से पूछ ले के प्रमात्मा कैसा है कहेंगे प्रमात्मा तो निराकार है सच्खंड में प्रमात्मा की क्या सथीची है वह तो परकास ही परकास है चेतन ही चेतन है और आत्मा प्रमात्मा में सच्ख सतलोक में निराकार है अब यह कोई ग्यान हो है अनका अब कोई कहे कि तुम समुन्दर में डूब का मर जाओ चलो तुम्हें डूबोता हूँ करो चार कितने कोंगे कोई बात हो या वहाँ बगवान है नहीं परमात्मा निराकार है हम बटक रहें बगवान के लिए परमात्मा मिल है उसके दर्सन करे अपना दुख रोआ सीने से लगावा हमारे को हमारे दुखों का हरन करे और परमात्मा है नी तो हम के टिन डिले आंगे उस सतलोक में तो पुन्यात्मा हमें मूरख बना रहा था इनकली संतों ने ये काल के दूथ है अब परसंग चला है कि कोई भी तत्व ग्यान से प्रिचित नहीं इवन बरमाजी विश्णुजी शिवची बताओ अब यही प्रिचित नहीं है तो फिर बाकियों का तो बुद्यमान को कहते हैं संकेत ही बहुत होता है अब थोड़ा सा कंसेप्ट ये कलियर करके फिर आज का सथसंग के परमात्मा कैसा है वो कहां परमान है वो दिखाते हैं अब आपको दिखाते हैं शिरी ब्रमाजी शिरी विश्णुजी और श्री व्यास जी जो इन अठारा पुराणों का चारों पवित्र वेदों का पवित्र श्री मद भगवत गीता का पवित्र सुधा सागर का राइटर है और श्री नारत जी जो एक महान संत रिसी माने जाती है उन सब के विचार दिखाते हैं उनको कितना अध्धात में ग्यान है ये दिखिए लिए शिरीमद देवी भागवत यानि दुर्गा पुराण सचीतर मोटा टाइप केवल हिंदी संक्सिप्ट शिरीमद देवी भागवत गीता प्रैस गुरुपर्शे परकासित शंपादक अनुमान प्रसाद पोदार चिमनलाल गोश्वान प्रकासिक मुद्रकें गीता प्रस गुरुपर्श गुविद भुनकारियले कोलकाता का संस्थान इसके 28-39 प्रेश्ट पहम पड़ते हैं ये पहला सकंद शंक्सित देवी भागवत 28 प्रेश्ट ये हैं नारग जी और व्यास जी का संवाद नारग जी ने कहा महा भाग व्यास जी तुम इस विशे में जो पूछ रहे हो ठीक ही यही परसंद मेरे पिता जी ने बगवान शिरी हरीशे किया था देवा अधी देव भगवान जगत के स्वामी हैं लक्समी जी उनकी सेवा में उपस्थित रहती हैं दीव कॉस्टमनी उनकी सोभा बढाती है वे सांख चक्र गदा लिये रहते हैं पितंबर धारन करते हैं च्यार हो जाएं वे चराचर जगत के आश्रे दाता हैं जगत गुरू विश्मु जी को यह जगत गुरू कह रहे हैं एमेम देवताओं के भी देवता हैं यानि सब भगवानों के भगवान हैं ये विचार पे रहा नारग जी और व्यास जी सुन रहे हैं ऐसे जगत पर बूशिरी हरी महान तब कर रहे थी उनकी समाजी लगी थी यह देखर मेरे पिता बर्माजी को बड़ा आस्तरिय हुआ थी अन्हों ने उन से जानने की इच्छा पर गट किया बर्माजी ने पूछा परभव आप जेवताओं के अध्यकसर जगत के स्वामी और भूत बवी से एमेम वरत्मान सभी जीओं के एक मातर सासक है बर्माजी आप विश्णू जी को सरवेश्वा बता रहा है बगवन फिर आप क्यों तपस्या कर रहे हैं और किस देवता की अराधना में ध्यान मगन हैं मुझे असीम आस्तरिय तो यह हो रहा है कि आप देवेश्वार एम सारे संसार के सासक होते हो भी समाधी लगाए बैठे हैं अब बिरमाध जी के विनित वतन सुनकर भगवान सिरी हरी यानि विश्णू जी उन से कहने लगे बरमन साधान होकर सुनो मैं अपने मन का विचार व्यक्त करता हूं देवता, दानो, मानो सब यही जानते हैं कि तुम सिरिष्टी करते हो मैं पालन करता हूं और संकर साहर क्या कर किन्तु फिर भी वेद के पारगामी पुरुष अपनी युक्ति से इस सिद्ध करते हैं कि रचने पालने और सहार करने की यह योगिता जो हमें मिली है इसकी अधिश्टात्री सक्ति देवी है दुर्गा है वे कहते हैं कि संकर की सिरिष्टी संसार की सिरिष्टी करने के लिए तुम्हें राजसी सक्ति का संचार हुआ तुम मैं ज्रमा रजगुन है ये भी से धोरा है और मुझम सात्विक सक्ति मिली है विश्णोजी सत्गुन है और रुदर में ताम सी सक्ति का आविरभाव हुआ है सुवर्त पर्टेक्स और प्रोक्ष दोनों उधान में तुम्हारे सामने रखता हूँ सुनो यह निश्चित है कि उस सक्ती के आधीन होकर ही मैं इस सेस नाग की सयापर सोता और सिष्टी करने का आवसरा ते ही जाग जाता हूँ मैं सदा तप करने में लगा रहता हूँ विश्चित जी कह रहे हैं उस सक्ती के सासन से कभी मुक्त नहीं रह सकता कभी आवसर मिलातो लक्समी के साथ सुख पूरुक समय बिताने का सोभग पराप्त होता है मैं कभी तो दानो यानि राक्ससों के सास युद करता हूँ अखिल जगत को भे पहुचाने वाले जैट्टों के विक्राल सिरीरों को सांथ करना मेरा प्रम कर्तब हो जाता है और यहां क्या सतच करते हैं यहां कलम तोड़ दी अपने दात्म ज्यान की विष्णुजी ने मुझे सब परकार से सक्ती के आधीन होकर रहना पड़ता है दुर्गा के उन्ही भगवती सक्ती का मैं निरंतर ध्यान किया करता हूँ दुर्गा का बिर्मा जी मेरी जानकारी में यानि मेरे अध्यात्मिक ज्यान में जितना मुझे ज्यान है उस जानकारी में इन भगवती सक्ती से यानि दुर्गा से बढ़कर कोई देवता नहीं दूसरा कोई बगवान नहीं अपनात्माओ ये अन्त आग्या श्री विष्णु जी के स्प्रिच्वल नौलेज का अध्यात्मिक ज्यान का ये कहते हैं कि मैं दुर्गा से बढ़कर दुर्गा से अतिरिक्त मैं किसी भगवान से परिचित नहीं इन से बढ़ा कोई भगवान नहीं और मैं इन ही की पूजा करता हूँ और फिर क्या बताते हैं कि मैं कभी तो घोर तप करता हूँ फिर राकससों को मारता हूँ जो जनता को दुखी करते अब काल ने इनकी किसी दुरुपती कर रखी अपने पूतरों की भी विष्णु जी की पहले थे बैटरी चार्ज करते हैं, तब करते हैं, सिध्धियां आ जाती हैं, फिर राक्ससों के साथ इनको बढ़ाता है, लड़ाता है, राक्ससों को मारते हैं, और फिर इनके बैड अकाउंट में वो सारे पाप लख दिये जाते हैं, और इनकी बैटरी डिस्चार्ज जाती फिर ये बिर्मा विष्णु महिस जी तिन्नों के तिन्नों अन्ने योनियों में चले जाते हैं अब हम दिखाते हैं कि ये तो ग्यान था श्री विष्णु जी बिर्मा जी नारग जी व्यास जी का कि विष्णु जी को सर्वेश्वर कह रहे हैं सब देवताओं के और भगवानों के भगवान बता रहे हैं, जगत गुरु बता रहे हैं, अब वो जगत गुरु विश्णो जी कह रहा है, मैं दुर्गा से उपर किसी देवता, किसी भगवान को नहीं जानता, अब दुर्गा क्या बताती है अपना जात्मिक ज्ञान, अब इसी पुस्तक के 562 परष्ट पर है, यह सात्वा सकंद शंक्षित देवि भागवत 562 परष्ट पर है, देवी के दवारा हिमालय को ज्ञानो उपदेश बर्म सुरूप का वरणन, शिरी देवी जी कहने लगी परवत राज, उस बर्म का क्या सुरूप है यह बतलाया जाता है, जो परकास रूप सब के अत्यंत समीप में सतीत, हर्दय रूप गुहा में सतीत होने के कारण गुहाचर नाम से परसित है, वह महान पद अर्थात परंपरापे है, वह समस्त परदा के ग्यान से प्रे है, किसी की बुधी में आने वाला नहीं है, यह तुम जागा, जो से अभी अत्यंत सुक्सम है, और जिसमें संपुल्ण लोक और उन लोकों के न्युआस करने वाले प्राणी सतीत है, और वही यह अकसर ब्रम है, अब इसका जात्मी गान नौलज देखो, ब्रम को यह अकसर ब्रम कह रही है, आगे फिर क्या कोती है, वही सब के प्राणी है, और वही सब के मन है, वह प्रम सक्त्य और अम्रत अविनासी तत्व है, शोमें उस बेदिने योगे लक्से का तुम बेधन करो, मन लगा कर उसमें तन में हो जाओ, सोमें उपनिष्ट में कथित महान अस्तर रूप धनुस लेकर उस पर उपासना द्वारा तिक्सन किया हुआ बाण संधान करो, फिर भावा मुगत चित के द्वारा उस बाण को खेंचकर उस अकसर रूप ब्रम को लक्से बनाकर बेधन करो, प्रणव, यानि ओम तो धनुस जीव आत्मा बाण है और ब्रम को उसका लक्से का है, अब यहां तो अकसर ब्रम, फिर केवल ब्रम पाएगी, अब ओम नाम है, जीव आत्मा जाप करें, ब्रम को पाने का उदेश से है, यह ओम जाप है, यहां देखिए का, उस एक मातर प्रमात्मा को ही जाने, दूसरी सब बातों को छोड़ दे, दुर्गा कहती है, मेरी पूजा भी नहीं करना, किसी की पूजा नहीं करना, केवल एक ब्रहम की पूजा करती है, यही अमरत रूप रमात्मा के पास पहुचाने वाला पुल है, संसार समुदर से पार होकर अमरत रूप रमात्मा को प्राप्त कराने का ये सुलम सादन है इस आत्मा का ओम के जब के साथ ध्यान करो इस से अग्यान में अंधकार से सरवता परे और संसार समुदर से उस पार जो बर्म है उसको पा जाओगे तुम्हारा के लाड़ ओम जाब करो बर्म पाने का उद्यस से करो उसकी प्राप्ती हो जाएगी वो कहा रहता है वो है सबका आत्मा बर्म बर्म लोक रूप डिव कास में सती थै वो है बर्म लोक में रहता है अपना अत्मा दुरगा ने अपना फाइनल कर दिया थैसमाव से उपर को सक्ती को नहीं और विशनु जी ने फाइनल कर दिया कि मैं दुर्गा से उपर कोई बगवान नहीं जानता अब गीता जी अज्दहे नमर आठ के स्लोक नमर तेरा में गीता ग्यान दाता ये काल है ये ब्रहम है श्री किर्सन जी में प्रवेश करके बोल रहा है भूत की तरह ये कहता है ओम इती एकाकसरम ब्रहम विवानन माम अनुसमरन ये परियाती तजन देहम सैयाती परमाम गतिम मुझ बरमका के वलेक ओम अकसर है ये है एक ओम अकसर है उचारन करके सिमन करता हुआ ये परियाती तजन देहम जो सरीर छोड़ कर जाती हुए उसका उचारन करता हुए सरीर छोड़ कर जाता है सहयाती प्रमाम गतिम वो ओम से मिलने वाली जो उच्तम गती है सरेश्ट के प्रम गती है उसको पराप्त होता अब ओम से कौन सी प्रम गती पराप्त होती है ब्रहम लोक प्राफ्ट होता है शुरी मत भगवद्ट गीता जी अजहेह नमר आट के सलोक नमबर सोला में कहा कि ब्रहम लोक परियंत ये सभी लोक पुन्रावर्ती हैं अर्थात वहां गईवें पराणी भी फिर जनम मर्तू में आते हैं गीता जी अज्धाय नम्बर चैर के सलोक नम्बर पांच और नो में अज्धाय नम्बर दो के सलोक नम्बर बारा में अज्धाय नम्बर दस के सलोक नम्बर दो में गीता ग्यान दाता कहता है अर्दुन तेरे और मेरे बहुत जनम हो चुके तू नहीं जानता मैं जानता पहले भी जनम हुए आगे भी होंगे इसे सिद्ध है कि ब्रम भी नासवान है इसलिए इसने गीता जी अध्याय नमर 18 के सलोक नमर 62 में कहा कि अर्दुन तू सर्व भाव से उस परमेश्वड की सर नमेजा उसकी करपा से ही तू प्रम सांती को और सनातन प्रम धाम यानि सत लोक को प्राप्त होगा गीता जी अध्याय नमर 15 के सलोक नमर 1 से 4 में सपस्थ किया है कि उपर को जड़ वाला नीचे को तीनों गुन रुपी साखा वाला उपर को जड़ तो पूर्ण और नीचे को तना अक्सर पुरुष है डार फिर सर पुरुष है और तीनों साखा रजगुन गर्मा सत्गुन जेशनु तमगुन सिपची तीनों देवा साखा है और पात रुप संथा इस उल्टे लटके में संथा रुपी वरक्स को जो संथ बता जेगा इसके सारे कौन परभू है और साखा कौन है पत्ते कौन है जड़ कौन परभू है सैवेद वित वो तत्वदर्सी संथ है तत्वदर्सी संथ से पूछो उस प्रमातम तताओं के बारे में गीता जिद्या नमर 4 के सलोक नमर 34 में कहा कि उस ज्ञान को जो प्रमेश्वर ने स्वम आकर के उस अपने द्वारा दचीवी शिरिष्टी और ज्ञान दिया हुआ है चोथे जाएगे 32 में सलोक में गीता जिद्या जिद्या नमर नमुखे चोथे जाएगे 34 में सलोक में कहा कि उस तत्वदर्सी संथों के पास जाकर समझ उनको डंडवत परणाम करने से उस तत्वदर् एक से लेकर चार में कहा कि जब तत्वदर्सी संथ मिल जा उसके पास उस इस उलड़े हुए ज्ञान को असंख संथ्रेड यानि तत्वदर्सी संथ्र के दोआरा छित्वा मने काट कर इसको समझ कर प्रगीताजिद्या आ है नमिपंदर्हें कि सलोक में कहा है कि उसके पस्टाथ प्रमेश्वर के उस प्रम्पद की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद सादक कभी लोटकर फिर संसार्मा नहीं आते अर्था उनकी फिर कभी जनम मर्टू नहीं होती और जिस प्रमेश्वर ने सारे ब्रमंडों की रचना की है उसी की पूजा करो उसकी पूजा का विद्धान बताया है सात्र में जाय के तेईसी में स्लोक में सांकेत किया है कि ओम तत्थ सत्थ इती नर्देश है बर्मने तरिविद समरत है बर्मने माने सची दानद घन बर्म उस परम अक्सर बर्म की पूजा का उसके पाने का ओम तत सत इस केवल इस तीन मंतर के जाग का नर्देश है इसकी साधना भी तीन परकार से ही होती है नथिंग एल्स नर्देश माने फाइनल फैंसला अगरम अगरम नहीं अब ओम तो इस सिदा बिरम का सरपुरुष का गिता जिदेश नमर 15 के सलोक नमर 16 और 17 में तीन परभू है पुरुष है एक सरपुरुष एक अकसर पुरुष इन से नारा सतर में सलोक में कहा कि उत्तम पुरुष है तो अन्य परमातमायती उधारते वो परमक्सरवर्म है यह लोक तरम आवी से भी बरती अवे इस वर है जो संसा रूपी वर्क्स का जो जड़ रूप है सब जो मूल है गिता जिदेश नमर 8 के सलोक नमर 1 में अरजुन ने पूछा यह प्रभू आपने साथ में जहे के 29 में सलोक में जिस तत्वर्म के बारे में कहा है कि उस तत्वर्म को जानकर जो जरा और मर्न से छूटने का परियतन करते हैं जो बुढ़ापे और मर्तु से सदा के लिए छुटकारा पाने का परियतन कर रहे हैं वो उस तत्वर्म से परिचित हैं सारे धात्म ज्यान से परिचित हैं अर वो सब कर्मों से परीचिते हैं तब अर्दुन ने आठ में जएके पर्थमंतर में पूछा फिर किम्तत ब्रह्म आठ में जएके तीसरे श्लोक में गीत अग्यान दाता ने कहा वो परम अक्सर ब्रह्म है शरप्रुष शर ब्रह्म कहो चे सरप्रुष क увид अक्सर पुरुष कहो चे अक्सर ब्रह्म कहो परम अक्सर पुरुष कहो चे परम अक्सर ब्रह्म कहो वो परम अक्सर ब्रह्म है चो गीता जिद्ध है नंबर पंदरा के स्लोक नंबर सत्रा में उस परम अक्सर ब्रह्म की तरफ संकेत है उत्तम पुर्शतु अन्य प्रमातमाईतु धारते हैं और ये लोग तर्रम आविश्य विबर्ति आवेश्वर है वो प्रमक्सर प्रम है जो वास्तों में अविनासी है प्रमेश्वर है और सब का धार्ण पोश्ण करने वाला है वो स्रिष्ट प्रम है अब ये कलियर हो गया कि ना बर्माजी को गया ना विश्वर जी को ना सिफ़ जी को क्योंकि सिफ़ जी को तब अंडर्टूड है उन्होंने गयान ही बर्माजी से विश्वर जी से प्राफ्ट हो अब और ना दुर्गा को अब ब्रह्म को भी complete ज्ञान नहीं है वो भी option छोड़ रहा कि मुझे उस प्रमात्मा की way of worship का ज्ञान नहीं तत्व दर्शी संतों से पूछो प्रमात्मा ने अपनी सची दानंद घन ब्रह्म की वानिम कहा कि तीन लोक और भवन चतुर्द से कोई नहीं सत संगी तीन लोक और भवन चतुर्द से कोई भी सत संगी नहीं है सचे ग्यान से परीचित नहीं है अब आपको दिखाते हैं सत्यों के ब्रहमनों की क्या सती तीछी अपने सत्गरंथ ही बताते हैं दास नहीं बता रहा क्योंकि जिन सत्गरंथों को हम सत्ग मानते हैं आज उनी सद्गरंतों को हम स्वंपढ रहे हैं और ये अज्यानी हमारे गुरु थे, नकली, ये इन सद्गरंतों के गुड्रहसे को नहीं समझ सके, इन्होंने हमारे के लोकवेद सुना रखे, दंत कताब थे, सद्गरंतों की सच्चाई हमें नहीं बता पाई, क्योंकि उसका कारण बताया है परमेश्वर कभीर देव जी ने, गुरु बिन बेद पड़ है जो प्राणी, समझे न सार रहे अज्यानी ही, गुरु बिन का हुन पाया ग्याना, जो थो था बुस छड़े मूड किसाना, ये थो था बुस छड़े थे, ये ऐसा परियतन था इनका, सद्गर को समझा नहीं, और वर्त परियतन कर और करवा रहे थे, गुरु बिन काहुन पाया ग्याना, जो थो था बुस छड़े मूड किसाना, गुरु बिन बेद पड़ है जो प्राणी, समझे न सार रहे अग्यानी, आज तक ये वेदों को नहीं समझ सके, वेदों में कहीं भी पूजा ब्रहम के बाद फिर ब्रहम कहता है कि उस प्रमक्सर ब्रहम की पूजा करनी चीए, जिसे पूर्ल नोक्स होगा, अब देखिएगा, यही देवी भागवत, गीता प्रहस गुरु पुरु परकासित है, इसके 414 प्रश्टों दिखाते हैं, सत्यों के ब्रहमनों की क् छटा सकंद, संक्सिप देवी भागवत, 414 प्रश्ट, जन में जैने पूछा, महा भाग किस युग में कैसा धर्म का सरूप है, इस संपुर्ण विशे को विशे सरूप से बताने की किरपा कीजिए, व्यास जी बोले, राजन, यह निश्चे है कि सत्यों के ब्रहमन, वेद के पूर्ण विद्वान थे, और उनके द्वारा निरंतर, भगवती जगदंबा की अराधना होती थी, आलिया और सत्यों के ब्रहमन, यानि महरिशियों का, क्या कै रहजास जी के राजन, यह निश्चे है कि सत्यों में ब्रहमन, यह रिशी, महरिशी, वेद के पूर्ण विद्वान थे, और दुर्गा की पूजा करें, और दुर्गा नियों के ओम की पूजा करो, सारी छोट द मेरी भी ना करो बगोची के दर्शन करने के लिए उनका मन सदालला इत रहता था पर तेक गाओं में सक्ती मंदर का उद्गाटन हो इस विशे की उनके मन में बड़ी उद्शुकता रहती थी ये मंदरां के लठी नंग दुआ रहती सतियोग ते लाग रहे प्रेतन सील है जिनकी कतियाव सक्ता नहीं थी अब यहां देखना दर्म की यही सतिती त्रेता मरही परंतु कुछ हरास हो गया था सतियोग की जो सतिती थी वद्वापर में विशेश रूप से कम हो गई थी हो गयी राजन उन प्राचेन युगों में जो रखसस समझे जाते थे वे कलियोग में ब्रामन माने जाते हैं अब कलियोग अलागा तो कतिया उड़ा गया क्योंकि अब के ब्रामन प्राइफ पाखन करने में तत पर रहते हैं दूसरों को ठगना जूट बोलना और वैदिक धर्मकर्म से अलग रहना कलियोगी ब्रहामनों का सभावी गुन बन गया है वे कभी वेद नहीं पड़ते हैं इवता जैगनेश जैगनेश दिवा पागे अपना अत्माओ अब आपको दिखाते हैं हमारे सत्गरंथ प्रमात्मा के विशे में क्या जानकारी देते हैं प्रमात्मा प्रमेश्वर शाकार है और मनुस सद्र से है हमारे सभी धर्मों के सत्गरंथ उसको साकार बताते हैं मनुस सद्र से बताते हैं लेकिन अभी तक परतेक धर्म के अन्याई अपने सत्गरंथों से ऐप रिचित है अब सबसे पहले आपको दिखाते हैं पवित्र बाइबल में पवित्र बाइबल में आप किसी से भी इसाई दरहं के सरधालों से पूछिएगा कि परमात्मा की क्या सचिछी है वो साकार है या निराकार वो तुरंत कहेगा कि God is formless परमात्मा निराकार है उसका कोई आकार है आप मुसल्मान धर्म के अन्वियाई से पूछिए वो भी कहेंगे परमात्मा बेचून है बेचून माने निराकार है हिंदू धर्म के अन्वयाईयों से पूछिए वो भी कहेंगे परमात्मा नराकार है और सिख धर्म के अन्वयाईयों से पूछिए वो भी कहेंगे परमात्मा नराकार है अकाल पुरस नराकार है अर जबकि सभी सद्गरंथ प्रमात्मा को साकार मनुसद्रिश बताते हैं उसका नाम कबीर बताते हैं और जिन्होंने प्रमेश्वर का साक्षात कारवा वो संट भी प्रमात्मा को साकार बताते हैं सैसरीर बताते हैं और उनका नाम कबीर बताते हैं कब पेहले आपको पवीतर वाइबल दिखाते हैं, यह देखिएगा पवीतर वाइबल, सम्पूर्ण जीवन अज्धेहन वाइबल, जर्नल एडिटर, डॉनाल्ड C. स्टाम्स, M.A.M.D.V. Life of Research International, Supreme File Field, मैशूरी, USA, Printed in India. यहां दिखाते हैं, यह इन जी पर्टेंगे इसको, यह वही का वही है, परभंद संपादक, डेविड सटुवार्ड, अंग्रेज जी, परधान संपादक, डॉनाल्ड C. स्टाम्स, M.A.M.D.V. संपादक, J. Vaisley Adams, PhD, संपादक, समित्य, यह इतने, कितने जो, PhD तकम कोया नहीं, फुल लाइफ सटली वाइवल, लाइफ अब लिसर्ज, इंटरनेशनल, सप्रिंग फाइल्ड, मैशूरी, इतने, USA, से, अब इसके इस, बिल्कुल प्राहरम में, उत्पत्ती गरंद, यानि जन्द, जैनिसियस में देखते हैं, बिल्कुल प्राहरम में, यह देखिएगा यहां से, उत्पत्ती, आरहम होता है यहां से, पुवित्र वाइबल का, अंग्रेज जी में इसको कहते हैं, जैनसिस, जैनेसिस, चैर प्रिष्ट पै, आदी में परमेश्वर ने, आकास और पर्थवी की शिरिष्टी की, पर्थवी बेडॉल और सुनसान पड़ी थी, और गहरे जल के उपर, अंधियारा था, तदा परमेश्वर का आत्मा जल के उपर मंड़ाता था, जब परमेश्वर ने कहा, उजियाला हो तो उजियाला हो गया, और परमेश्वर ने उजियाले को देखा, अच्छा है, दूसरे दिन सांज हुई फिर इसम कुछ हो रहा तो परमेश्वर ने एक अंतर बना कर उसके नीचे जल और उसके उपर जल को अलग किया और वैसा ही हो गया और परमेश्वर ने इस अंतर को आकास कहा और सांज हुई फिर भोर हुआ इस परकारी दूसरा जन हो गया फिर तीसरा दिन सांज हुई फिर भोर हुआ ये तीसरा दिन हो गया हम अपने काम की बात पर आते हैं सांज हुई फिर भोर हुआ ये चौत्था दिन हो गया है हम छटवे दिन पर आते हैं सांज हुई फिर भोर हुआ ये कुछ रचना की और इसको बजाए पांच हुआ जाए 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 यहां देखिए गाए जिसके 26 नंबर सलोक में हैं अध्याय नंबर एक के फिर परमेश्वर ने कहा कि हम मुनश को अपने सुरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाएं और वे समूंदर की मचलियों और आकास के पकसियों और गहलू पस्वों और सारी परच्वी पर और सब रहने वाले जन्तों पर जो परच्वी पर रहनते हैं अधिकार रखें यानि उनसे चतुर शाना हो समझदार हो उनका कंट्रोलर बन सके हैं खाने के लिए नहीं कहा इसमें बगवान ने तब परमेश्वर ने 27 नंबर सलो परमेश्वर कहा करते हैं से मर रहे हैं यथार्थगान से परिचित नहीं है अब बता बगवान कैसा हो गया एक बालक नपूच ले छटी कक्स है कि इसने पढ़ कर बता देगा परमात्मा बगवान परमेश्वर ने कहा मनुस को मैं अपने जैसे रूप का बनाओंगा और ऐसा ही कर जिया नर्नारी कर कर उसकी स्रिष्टी करती है बता फिर पगवान नराकार की तो हो गया अब कबीर परमेश्वर कहा करते है मेरे सादो भाई मनसब जग भूला पाया मेरे सादो भाई मनसब जग भूला पाया आगे देखो परमेश्वर ने किसी को भी मास खाने का आदेस नहीं दिया हम ये पांच परिष्ट पर पढ़ रहे हैं पांच परिष्ट और जैंशिस यानि इस उठपती और सताइस मां हमने पढ़ लिया आई है अब देखो ताइस अब कहते हैं फिर परमेश्वर ने उनको आसिश दी और कहा तुम फूलो फलो पर जाओ ठीक है फिर परमेश्वर ने कहा कि सुनो मनस के खाने के लिए क्या आदेस है परमेश्वर का फिर परमेश्वर ने कहा सुनो जितने बीज वाले छोटे छोटे पेड सारी पर्थवी क उपर हैं और जितने वरक्षों में बीजवाले फल होते हैं वे सब मैंने तुम को दिये हैं वे तुम्हारे भोदन के लिए हैं माज खाने का आदेश परमातमा का किसी को नहीं है ये फैनल फैंसला है पूर्न परमातमा का जिस ने शिर्ष्टी रची अब हम यहां लेगते हैं च्छटा दिन हो गया अफ्टांज हुई फिर बहुर हुआ इस परकारिय च्छटमा दिन हो गया अब सात्मा दिन में क्या क्या और परमेश्वर ने अपना काम जिशेवा करता था सात्मा दिन समाप्त किया और उसने अपने किये हुए सारे काम से सातमे दन विसराम किया अपने अत्माओ ये सपष्ट हो गया कि प्रमातमाने छे दन में सिर्ष्टी रची सातमे दन तकत पजा बैठे है यानि विसराम किया अब पवीतर कुरान सरीफ के अंदर सूरत फुरकानी पत्थिस आयत नमबर बाउन से उनसट तक ये सपष्ट कर रख्या है कि वो कबीर नाम का परमेस्वर है और जिसको मुस्लमान धर्म के अन्वाई जिसको अपना अल्हा मानते हैं कि उस अल्हा ने कुरान सरीफ का ग्यान दिया ग्यान बताया वो कुरान सरीफ का ग्यान दाता अल्हा कह रहा है हदरत मुम्मण जी को कि मैं तुझे जो ग्यान दे रहा हूं इसको काफर नहीं मानते कि कबीर इजगौड कबीर अल्हा है तु उनकी बातों में मत आना मेरे दुआरा इस कुरान की श्रीफों के हिदायतों पर तो विश्वास रखना और वो परमात्मा वही है जिसने छे दिन में सरिष्टी रची साथ में दिन तकत पर जा वेटे इसे सिद्वा कि कुरान स्रीफ का ग्यान दाता से अन्य है कोई पूर्ण परमेश्वर जिसका उस कुरान स्रीफ के ग्यान दाता को भी ग्यान नहीं उसने भी आप्शन छोड़ दिया कि उसकी जानकारी किसी बाख़बर से पूछो यानि तत्वदर्सी संथ से पूछो अभी दिखाते है ये देखिएगा पुईतर कुरान स्रीफ इस पे इसको पूर रुष्य सविकारिये है कौन मुसल्मान धर्म के सरधालू बोल रहे हैं कह रहे हैं लिख रहे हैं अब मुजर्तम यानि से अन्वाद स्टीपन सास्त्रिये अर्भी पदती पर नागरी लिप्पी में रुपान तरकार नंद कुमार अवस्थी शेरवानी संसकर्ण ये तब अर्भी बासा है जालीकल किताबू ला रेव जैसल फी यह वह इलामी किताब है जिसमें कोई संधे की गुन जायस नहीं यानि कत्ति सट्थ है कुरान स्रीफ मुतर्जम बहरिस बरहसिया सानवाज स्टीपन सास्त्री अर्भी पद्धी पर नागरी लिपी में सेरवानी संसकर्ण कहां से छपी है प्रकासक है लखनव किताब घर मौसम बाग सीता पूर रोड लखनव से लिए अब आपको दिखाते हैं ये देखिएगा सूरत फुरकानी प्रश्ट नमर 604 पर है सूरत फुरकानी कुरान शरीफ सूरत फुरकानी 25 नमर और हम नीचे आते हैं ये है ये है अर्भी भासा लिखी उर्दू में है और इसका फिर अर्बी भासा का जैसे ये हिंदी में लिखा है ऐसा उर्दूम लिखी है यहां देखिएगा इसके बावन नम्बर आयत ये काउनमी आसमाप तुही फला तुतियल काफिर वे जाहिदुम भीही जाहिदन कबीरन बावन कबीरन कहो कबीर कहो कबीरा कहो ये दिखाऊँ आपको ये कुरान मजीद देखते हैं से इसके कंसेप्ट के दियर करने की ये देखिएगा कुरान मजीद नाम नाम में अंतर है ग्यान बिल्कुल है जिटीज है आसिबुक डिपो, 422 मटिया महल, मजामा मस्जित दिली 6 से परकासित है कुरान मजीद, हिंदी मतर्जम, मा अर्बिक मतन, मुजर्मा, तर्जुमा, मौलाना फते मौम्मद खान साहिब, जालंदरीद, तहसी, मौलाना अब्दुल, यह तह सही, मौलाना अब्दुल मजीद सर्वर साहिब, परकासित कैं फरीद वुग डिपो, प्राविट इदिली इतने, यह देखिएगा, यह कुरान मजीद, सूर्थ फुरकानी 25, इसके प्रिश्ट नमर 576 पर, और कुरान यह सूर्थ फुरकानी है, अब यह गिल्कुलाइजिद है, वो अब निचे आते हम, बावनमी आयत, इस महनी अक्सर और प्रष्ट की लाइन पंक्ति का अंतर नहीं है, फला तुतियल काखिरन ने जाहिदम भी ही जिहादन कबीरा, कबीरन कहो, कबीरा कहो, यह लिखने का अंतर है, कबीरा भी लिख सकते हैं, कबीर भी लिख सकते हैं, कबीरन भी लिख सकते हैं, कबीरन मीन, यहां कबीरा है, कबीरा भी कह सकते हैं, यहां देख ये कुरान सरीफ में एक ही अक्सर है खबीरा खबीरन ये एक ही बात है इनका अर्थ हिनोंने बड़ा लिखा है जैसे उन्होंने कबीर देव का अर्थ कर गया सरवज्जे है इन्होंने कबीर का अर्थ लिख दिया बड़ा अब देखो, अब वही कुरान सरीफ हम फिर लेते हैं कुरान मजीद हमने रख दिया क्यों इतना है लेना, कुरान सरीफ अब इसके प्रेश्ट नमबर हम 604 पर फिर आ जाते हैं 604 पर ये सुरत फुरकानी, सुरत फुरकानी 25 और हम नीचे आते हैं बाउन में आयत पर अब यहां इन्हों ने इसकी हिंदी की है इसकी हिंदी की है अनुआद किया है ये क्या उनमी समापती बाउन में प्रार मुए कुरान स्रीफ का ग्यान देने वाला अल्हा हजरत मुहमद जी को कह रहा कि ए पैगंबर, तो ए पैगंबर तू काफिरों का कहा नमानना और इस कुरान की दलिलों से उनका सामना बड़े जोर से करो इन्हों ने इस कबीरन अर्थ का यहां बड़ा कर दिया और इसका अर्थ यह बनता है कि कुरान स्रीफ का ग्यान दाता अल्हा हजरत मुहमद जी को कह रहा है कि तू इन काफिरां की मतमानना यह कबीर नमक पर मातमा है वो पूरन ब्रह्म है उसी की पूजा करना और मेरी इस बात पर मैं जो कुरान स्रीफ में तुझे ग्यान दे रहा हूं इस पर जलीलों से पूरा विस्वास करना कबीर इजगोड उस कबीर के लिए संग्रस करना उस अल्हा कबीर के लिए संग्रस करना इन काफिरों का कहा नमाना अब आगे देखो परिश्ट नमबर 607 पर फिर आगे आएत नमबर त्रेपन बाउनता मनपटली त्रेपन की हिंदी पढ़ते हैं और ये कबीर नमत परमात्मा वही है जिसने दो दरियाओं को मिला चलाया एक का पानी मीठा प्यास बुजाने वाला और एक खारी कड़वा और दोनों में एक आड़ और मस्बूत रोक बना दी और वही है जिसने पानी की बुन से आदमी को पैदा किया फिर उसको साहिब नसब यानि किसी को बेटा या बेटी और सुस्रार वाला यानि किसी का दामाद बहु बनाया और तुम्हारा परवदिगार हर चीज़ करने पर सक्तलिए मान है अब कुरान स्रीफ का ग्यान देने वाला अल्हा दो मुसलिमान अपना अल्हा मानते हैं वो हज़रत मुमुत को कह रहा है के तुम्हारा परवदिगार वो पुरुन परमात्मा सम्रत है सत्गुर्द जो चाव ऐसो करही सब चीज करने में सम्रत है सकती मान है और पच्पन में क्या कहा है काफिर अल्हा के स्वाव ऐसों को पूझते हैं जो ने उनको नफा पुझा सकते हैं और ने उनको नुकसान पुझा सकते हैं यानि अन्य देवी देवताओं की पूजा करते हैं काफिर और काफिर तो अपने परवर्दिगार से पीठ दिये हुए हैं मूँ मोडे हुए हैं अब 56 में आयत नमर 56 सुर्द फुरकानी की 25 की और ए पैगंबर हदरत मुहमंद हमने तुम को खुशकबरी सुनाने हाँ जो चाहे अपने परवर्दिगार तक पहुंचने की रहा इक्तार कर लें अब 58 में ए पैगंबर उस जिन्दा पर भरोसा रखो जिन्दा महात्मा के रूप में परमिश्वत हदरत मुहमंद जी को मिले थे और परमात्मा कहते हम मुहमंद को वहां ले गयो इच्छा रुपी वहां नी रहो उट महमंद मेल पठाया गुजवी रजे कलमा लाया रुज़ा बंग नमाज देईरे बिसमल की नई बात कही रहे अब जिन्दा महात्मा के रूप में परमात्मा कर मिलते हैं और तारिफ के साथ उसकी पाकी ब्यान करते रहो और अपने बंदों के गुनाओं सेवे कबीर खबरदार है यहां देखो अठावन यहां देखो अठावन वो खबीरह कहो, कबीरह कहो, कबीरन कहो इन्हों बड़ा अर्श कर देअ इसका यह लिखा है इवादही कबीरन इवादही कबीरा इवादही माने इवादत इवादत माने पूजा इवादही माने पूजा के योग कबीर है वो कबीरन है कबीर कहो खबीरा कहो इवादही कबीरा इवादही कबीरा वो पूजा के योग वो पूजा के योग कबीर परमात्मा ह इस अठाउन का इन्होंने यहां कर दिया और ए पैगमर उस जंदा यानि जंदा मातमा मिला उसको उस पर ब्रोसा रखो जो कभी मरने वाला नहीं है और तारिफ के साथ उसकी पाकी ब्यान करते रहो यानि कुरान स्रीफ का ग्यान देने वाले से कोई और है पुर्ल प्रमातमा यह सफ़श्ट हो रहा है और अपने बंदों के गुनहाओं को यानि पापों का नास करने वाला है और वो कभीर यहां नहीं काफी लिख दिया कभीर का काफी माने बहुत यानि अच्छा अधिक बड़ा वो कभीर खबरदार है वो खूब जानता है तुम्हारे पापों का वो नास कर देगा अब उन सिट में कमाल कर दिया अब जिसने आस्मानों और जमीन में और जो कुछ उनके बीच में है सब को छे दिन में पैदा किया और फिर तकत पर जाबरा जाँ है वही प्वीत्षि और वाईबल वाला पर करन है वह अल्लह बड़ा एनोंने फिर खबीरा का बढ़ा लिखदे प्र तो अल्लह कभीर लिखना था यह ध़कू अन्सइट पर आए है निसका भी आर्तिनोंने बड़ा कर दिया ये लिखन में गलती रहेगी ये कबीर नहीं कबीर है वो अल्हा कबीर है ये देखिए फिर पढ़िए उनसट नम्मर आयत जिसने आस्मानों और जमीन और जो कुछ उनके बीच में है सब को छे दिन में पैदा किया और फिर तकट पर दाविरा जा है वह अल्हा कबीर ये कबीर लिख जाना चाहिए वह अल्हा कबीर है रह्मान है दयालू है और उसकी खबर किसी बाखबर से बाखबर माने तत्व दर्सी संसे इलम वाले से पूछ देखो अपना आत्मों इन दोनों धर्मों के पवीतर सद्गरंथों ने रल मिलकर ये सफ़ष्ट कर दिया कि परमात्मा मनुस सद्रस है वो सै सरीर है उसका नाम कबीर है अब आपको दिखाते हैं अब ये तो पवीतर इसाई धर्म और मुसलमान धर्म के पवीतर सद्गरंथों से सफ़ष्ट हुआ कि परमात्मा साकार है मनुस सद्रेश है उसका नाम कबीर है अब आपको बताते हैं दिखाते हैं सुनाते हैं पवीतर गुरु गरंथ साहिब के अंदर परमात्मा की सथित्थी क्या है अब शिरी गुरुगरंद साहिब पन्ना नंबर 1297 पर बहुती सीधे अक्सरों ने लिखा है सपस्ट कि वो परमात्मा मनुसदर से है, साकार है यह देखिएगा, पढ़ के सुनाते हैं आपको अब गुरुगरंद साहिब महला पहला महला पहला जो है, गुरुणानक देवजी के मुखारविन से उचारी तमर्तवानी है इसके प्रश्ट नंबर 1297 पर लिखा है बग्ये कपड बोले बेंड लम्मा नक काले तिरे नेड अब कहते हैं सफेद कपडे और बोले बेंड यानि आवाद लगा रहा है लम्मा नक काले तिरे नेड यानि लम्मा नाक और काले आख नेड माने आखे और कब हू साहिब देखा वहन उड़ उड़ चड़ियां असमान साहिब समर्थ तेरे तान जल्थल डूंगर देखा तीर ठान ठनंतर साहिब बीर अब यहाँ वैसे एक साहिब कबीर सबद है यहाँ मिस्प्रिंट है फिर क्यों आगे फिर कहा है कि जिन तन साज दिये नालखंब अती तरशना उड़े की धंज नदर करेता बंधा धीर जिमें विखा ले तिमें विखा बीर अब एक सब्द में एक यानि इसमें कहना हम सब्द में अर्थाथ एक भदन में एक सब्दा यानि कवीता में दो बार बीर नहीं आ सकता क्योंकि यह मापरुस की बारी यह किसी बालकी नहीं है अब इसमें दो बार अन्त में बीर आया है इसमें एक सथान पर ठान ठान अंतर साहब बीर यह साहब कवीर होना है मिस्प्रिंट हो गया है फिर आगे लखिया जिमें विखाले तेउं देखा बीर ये फिर बीर आ गया है ने इतनु जाईगा ने जाहेंगे खंब पाउन पाणी अगनी का संभंध नानक करम होए जपिये कर गुरू पीर सच समावे होए शरीर अब फिर तुर्ण थी बारा सो सताउन परिष्ट पे क्या लिखा है कि निरंकार आकार है आप पे आप पे भरम भुलाए करकर करता आप पे वेखे जित भावे तिमुक्तित लाए अब पता इसमें के एक असर रहेगी जैसे अब गुरू गरंद साथ में एक निरंकार लिखा इसमें सपश कर दिया कि निरंकार आकार है वो साकार है और यहां साफ कर दिया और भी इसमें बहुत से परमान है फिर इसमें लिखा है साथ सो इकीस प्रिष्ट पे साथ सो इकीस प्रिष्ट पे गुरू गरंद साथ में एक अर्ज गुफ्तम पेस्तोदर गोस्कून करतार हका कबीर हका कबीर करीम तु एब बेएब परवर्दिकार एक अर्ज गुफ्तम पेस्तोदर गोस्कून करतार है कुन करतार माने है सबद सरूपी राम गोस माने एक संत रूप मपरगट मेरी एक गुफ्त अर्ज आप से है है हका कबीर है हका कबीर माने है सत कबीर है अविनासी कबीर करीम तु करीम माने दयालू और बेएब परवर्दिकार निर्विकार परमात्मा बद बखत ये लाश्ट में सुनाते हैं पूरा नहीं सुनाऊगा बद बखत हम्चू बखील गाफिल बे नजर बेबाग हमारा ग्यान तो आपके सामने ऐसा था जैसे हम बेबाग बोल रहे हैं जो मुम आई हूँ ऐसे बोलते थे हमें ग्यान नहीं था नानक बगोवित जन तुरा है बगोवित माने नानक जी कहते हैं नानक कहे आपका जन और तेरे चाकरा पाखाख मैं तो आपके भगत जो आपके ग्यान से प्रीचित है उनके चरणों की धूल हूँ पहरों की खाक हूँ आगे दिखाते हैं परिश्ट नमबर 24 पर गुरुगरंद साहिब के परिश्ट नमबर 24 पर राग सिरी ये धानक रूप रहा करतार ये देखिए गा धानक रूप रहा करतार एक स्वान दूई स्वानी नाल भलके भोकाई सदा वियाल कूड छुड़ा मूठा मुर्दार ये धानक रूप रहा करतार ये धानक रूप रहा करतार मैं पत्की बिंद न करनी की कार है वो बिगड रूप रहा ब्यक्राल तेरा एक नाम तारे संसार में एहा आस एहो आधार एवगवन हे कवीर परमात्मा हे दानक रूप परमात्मा जलाहे रूप में परगट परमेश्वर जब बनारस में देखा नानक साहिब ने कहते हैं तेरा एक नाम तारे संसार में एहो आस एहे आधार मुख निंदा आखा दिन रात पर घर जो ही नीच मनात काम करोदतन वसन चंडाल ये धानक रूप रहा करतार ये फाई सूरत मलुक की वेस अह ठगवाडा ठगी देस खरा सियाना भोता भर ये धानक रूप रहा करतार अब ये सारी वानी एक पुष्टक में लिखी हैं लग से ये आपको पढ़कर सुना रहा हूँ मैं कीता ने जाता हराम खोर उकिया मू देसा दुष्ट चोर नानक नीथ कहे बिचार ये धानक रूप रहा करतार अपने अत्मों आप जिने तीन पवीतर धर्मों के पवीतर सद्गरंथों से ये परमानित हो गया कि परमात्मा साकार है मनुस द्रिस है सह सरीर है उसका नाम कबीर है अब आपको दिखाते हैं वेदों में परमात्मा मनुश्वत है परमेश्वर मनुश्वत नर्वत मनुस के तरह है मनुस जैसा और अभी दिखाते हैं आपको थोड़ा सा दिखाएंगे वेदों में समझदार को संकेत बहुत होता है दिखेगा यजुर वेद अज्धाय नमबर पांच के और मंतर नमबर एक में यजुर वेद अज्धाय नमबर पांच के अब इन से हमने केवल संसकर्थ देखनी है पर कासकें सारवदेशी कारिये पर तिम्ठी सबा दो बटा पांच मेरिशी दान भौन राम लिला मैदा नई दिली से उच्छपा है मेरिशी दान सरस्वतीत कर्थ इसने इसका अनुआद किया है मुद्र के प्रिंस आफसेट प्रिंटर्स पंदरा सो दस पटो दी हाउस दरियागंग नई दिली से अब यहां देखना पांच में दहे का अब देखना इन्होंने स्विम ही यह चतूर्थ अजहे में और यह अठाइसमा मंत्र है इसमें अगने माने जगदिस्वर या परमिश्वर किया है और भी बहुत सथानों पर बहुत इस सथानों पर अगने माने परमिश्वर अर्थ किया है यह जिवतिय अध्याय का और जिवतिय यदुर्वेद का यहां देखिएगा प्रोदमे सलोक में भी अगने माने परमिश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश् शरीर के समान है उसको है तरह जो है है मनुशो तुम लोग मनुश और लोग दोगे ये बितलित है ये अचल बचल बोल रहे हैं अब इन्होंने अपने अग्यान सोच को महरिशी दान जीने के परमातमाश निराकार है और वेदों में लिखा साकार तो इसको घुमाज या अनर् कर दिये अर्थों के इसमें लिखना था अगने माने है परवेश्वर तनो माने आपका सरीर है असी माने है विश्ण वे तवा सोबश से तनुरसी विश्ण वे माने सब के पारन पोशन धारन पोशन करने के लिए तवा माने उस सोबश से माने अमर पुरुश का तनो माने श तो सोमस्य माने आमर पुरुष का, परमेश्वर का, हम फिर आते हैं, पांच में जाये के पर्थम दोख हो, हम आराम से कर लेंगे इसका अनुवाद, अगने तनुरसी, विश्णवेत्वा सोमस्य तनुरसी, विश्णवेत्वा सब के धान पोशन करने के लिए, तो आम आने उ अब और दिखाते हैं, थोड़ा कंसेट क्लियर करना पड़ेगा, नहीं जब बात काची रह जाएगे, इस आरिये समाज के ही एक आचारिये ने अनुवाद किया सामवेद का, और उसने अगने माने परमेश्वर सेक्ड़ों बार दिखा, देखिएगा, इकठा ही यह देखिएगा यहाँ पर, प्रधान कारियाले दान संस्थान वेद मंदिर महत्मा वेद विक्सु, सेवा आसरम, मुकमेल पुर दिल्ली दुरवासितना हैं, दान संस्थान नई दिल्ली, परकास्तक हैं, पंडिता राकेश रानी, अध्यक्स दान संस्थान, 226 आरिय समाज मारग, करोल वाग नई दिल्ली से, दुरवासितना हैं, और इसके वेद भिक्सु जी ने इसका अनुवाद किया, यह देखेगा, स्याम वेद जहां से स्टार्ट होता है, यह देखेगा, स्याम वेद वासा वासितना, पर्थमों अज्याय सामवेद वासा वासितना, और पर्थम मंतर में, अगने माने हे इस्वर, दूसरे मंतर में, अगने माने हे परमेश्वर, तीसरे मंतर में, अगनी माने इस्वर को, चोथे मंतर में, अगनी माने परमेश्वर, पांचमे मंतर में, अगने माने हे इस्वर छटे मंतर में अगने माने हे इस्वर साथ में मंतर में अगने माने हे परमेश्वर आठ में मंतर में अगने माने हे इस्वर नुमें मंतर में अगने माने हे परमेश्वर दस में मंतर में अगने माने हे परमेश्वर और यहां आगे भी अग्नेmay माने हे पड़ अपने पतमों हमारे सद्रगरण सही बोल रहे हैं यह अनाड़ी अज्ञानी इसे नकली महरसिय क Bodhave मुणान ग्यान नहीं था सा कलियो के पड़ा मुणाना कि त्यान ग्यान ंग Admै घुट्त घ्यान हो था यह पंत्रमजय है बहुत आशानी से समझ सकते हुआ आपकर पर्थम मंतर अगने तनुरसी अगने हे परमेशवर आपका तनु माने सरीर असी माने है और विशनवे तवासो में सेतन औरसी विशनवे मने सब के धारन पोशन करने का इस में पवित्तर यजुर वेद में पांसमे दया के पर्थम मंतर में एक अठा ही दो बार कहा है क्योंकि दो बार क्यों कहा है क्योंकि एक रूप में परमात्मा सतलोक में वहां सती रहे वहीं रहते हैं और दूसरा अन्य रूप धाल करके यहां तेज पुंच का हलका स्रीर बना कर हमारे को तरप्ट करने के लिए ग्यान देने के लिए अतीथी रूप माते हैं अतीथी अतीथी माने जिसके आने की तीथी पूरो दिर्धारित ना हो अचानक आजावे है भी सनुवेता सोमशे तनुरसी तवा माने उस सबके धार्ण पुरुशन करने के लिए उस अमर परिवेता सोमशे माने अमर पुरुश का तनुमाने श्रीर असी माने है अब आपको जिखाते हैं इसी यदुर्वेद अज्जाय नमर साथ के और मंतर नमर उनतालिस में नर्वत नर्वत माने मनुस सद्रे से यह देखिएगा यह सब्तम अज्जाय यह सात्मा अज्जाय सब्तमो अज्जाय यदुर्वेद वासा वासे और यहां देखिएगा महान इंदर नर्वत आ इसका इनोंने अलग संदी छेद किया है महान नर्वत मनुश्यों के तुल्ड महान इंदर इंदर माने परमेश्वर महान माने सबसे बड़े परमात्मा नर्वत इसका अनुवाद इनोंने संदी छेद क्या नर्वत मुनुश्यों के तुल है वो प्रमात्मा मुनुश सद्र से है इसने तग्यान करक्या है और यह दुर्वेद अज्जाय नंबर पांच के मंतर नंबर आठ में तीन बार लिखा प्रमात्मा सय स्रीर है इसके अंदर तीन बार लिखा प्रमा सय स्रीर है यह देखिएगा यह पांच मा ज्जाय यह दुर्वेद का पांच में अज्जाय का और यह आठ मा स्लोक है इसमें तीन बार लिखा है मनुश लोगों तुम को जो इस अगने माने बिजली कर दिया परवेश्वर का सुना दी सोने से अटन बड़ा यानि बहुत सुंदर अभ्यमतर रहने वाला तनुमाने स्रीर है उस परमातमा का और अगे फिर अगने माने इन बिजली कर दिया परमेश्वर का सब अटन बिजली अभ्यमतर रहने स्थीत होने वाले लोकों में सोने वाला तनुमाने स्रीर है यानि इस परमातमा की तीन बार लिखा इसमें तीन स्थीती का स्रीर है और वो नर्वत मनुस दर से है पुन्यातमा अभी तक हमारे को इनोंने मुर्ख बना रहा था इन किसी को भी कहखे का ग्यान नहीं था ना वेदों का ना अपने अपने सद्गर्थों का किसी को भी ग्यान नहीं था अब गीता जी के चोथे जहें पत्तिस से लेकरी करतिस्ते पिखा है कोई तो साधिना करता है कोई देवताओं की फूजा करता है और कोई पराण अपान की किरियाएं करता है कोई सवध्याय करता है कोई टिक्सन अहिंसावादी वर्त का ही पालन करता है यानि मूपा पट्टी बांजली नंगे उपारो रोना और गोमना और कोई सवध्याय करते हैं कोई आसन करते हैं कोई योग भ्यास करते हैं कोई सुसवास उस्वास पाप नासक जानते हैं यदि उनको ये पता होगी ठीक नई तो चोड़ दें फिर चोछे जाये के 32 में सलोक में काई है कि बहुत विष्टार के साथ इस धारमे की यगों यानि अनुष्ठानों की साधनाओं की जानकारी दी है उस सचीदा नंद घंपरम की वाणी में उनके मुखार्विन से उचारित वाणी में बहुत विष्टार से कहा है कि कौन सी साधना करनी चाहिए कौन सी ना करनी चाहिए और वह ग्यान तत्व ग्यान है उसको जान करके फिर तुम सब पापों से सभी कर्मों से मुक्त हो जावगा चोथे जाय के चौटिस में सलोक में कहा कि उस तत्व ग्यान को तत्व दर्शी संतों के पास जाकर समझ ये देखे स्रीमत बगुद गीता उसके बाद आपको ससीदा नंद घर्म की वानी दिखाएंगे जैद्याल गोहिंद का इसके अनुआदक हैं गीता प्रेस गोरुपुर से परकासित है ये चोथ है जायका अध्याय नंबर चार और स्लोक नंबर पत्तिस से प्राहरम करते हैं अप्रे माने बहुत से अन्य दूसरे योगिजन देवताओं के पूजन रूप यग माने धारमेक अनुष्ठान यानि सादना का ही भली बाती अनुष्ठान किया करते हैं और अप्रे माने अन्य ब्रहम अगनु यानि ब्रहम की ही सादना करते हैं पर ब्रहम की नहीं ब्रहम सबस्ट लिखा है और यग के द्वारा ही आत्म रूप यग का हवन क्या करते हैं 27 में कहा है कि अन्य योगी दन कुछ सादक स्रोतर आजी समस्थ इंद्रियों को संयम रूप अगनी में हवन क्या करते हैं यानि अपना हठ योग करते हैं इंद्रियों को रोकने की अभ्यास करते हैं दूसरे अन्य सबदादी यानि कान बंद करकर उसको समस्त विश्यों को इंद्रिय रूप अगनी में हावन किया करते हैं 27 में कहा है दूसरे योगी दन यानि कुछ योगी दन इंद्रियों की संपुर्ण क्रियाओं को और प्राणों की क्रियाओं को ग्यान से प्रकासित आतम से योग रूप अगनी में होन किया करते हैं होन मनसाधना करते हैं और 28 में कहा है कि कई पुरस दर्वय संबंदी यग करने वाले हैं यानि दंसे होने वाला स्पुल कहीं पर दर्बशाला बनवाजी कि तब बंडारे करवाजी है किता जोड़ तलाब बनवा दिया और कुछ तपस्या रूप यह करने वाले हैं कुछ तपस्या करते हैं तपस्या रूप इसाधना करते हैं तो था दूसरे कितने ही योग रूप यग करने वाले हैं यानि आसन उसन करते रहते हैं और कितने ही अहिंसावादी तिक्षन वर्तों से युक्त अहिंसावादी तिक्षन वर्त यानि जैसे मुपपटी बांदरी नंगेपरां गुम्ना यतिन सिल पुरुष और कुछ सवध्धाय ग्यान यग करने वाले हैं गीता का पाठ कर लिया वेदों के मंतर पड़ लिये 29 और 30 में कहा है दूसरे कितने योगी जिन अपान वाईयों में प्रान वाईयों को हमन करते हैं यानि स्वांस हो स्वांस की क्रिया को शुक्सम कर लेते हैं प्राण वायों में अपान वायों के कुछ इसके विप्रित करते हैं प्राण आम प्राण प्रुष प्राण और अपान की गती को रोक कर प्राणों को प्राणों में होन क्या करते हैं और ये सभी सादक यगों द्वारा पापों का नास करने वाले यगों को जानने वाले हैं इनका करने का भाव ये है कि ये सभी अपनी अपनी सादनाओं को पाप नासक जानते हैं अब 31 मत ये कहा कि तो सादना नहीं करते हो तो ना यहां सुखी ना उदर सुखी यहां सुखी नहीं है तुम फिर परलोक में कैसे सुखी हो सकते अब 32 में सपच किया है इस परकार बहुत परकार की यग माने धार्मे कनुष्ठानों की जानकारी बर्मने मुखे यह इनोंने गल्द अनुवाद कर दिया वेद की बार्णी यह गल्द कर दिया अब सत्र में जाह के तेईस में सलोक में इनहीं के दौरा अनुवाद दिखाते हैं आपको अज़ाय नुमर सत्रा श्रीम घ्रबुद गीता तेईस सलोक में ओम तत सत इती निर्देसे बर्मने तिर्विजर समरता है यह बर्मने सब्द है इन्होंने स्वयम अनुवाद किया के ओम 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 तत तत सत सत ऐसे इती माने ऐसे यह तीन परकार का बर्मने माने सचीदानन्द घन बर्म का नाम कहा है सचीदानन्द घन बर्मने माने परमकसर बर्म तो यहां हम फिर आते हैं चोथे जाए के 32 में सलोक में है चोथा जाए यह 32 में सलोक है इस परकार और भी इस परकार यानि अभी पहले सुझे ना 35-31 तक है इस परकार के बहुत तरह के यग्माने धार्मिक अनुष्ठान बर्मने मुखे सचीदा नंद घंबर्म के मुख अर्विद से अपने मुख से उचारित वानी में उनकी अमरत वानी में विस्तार से कहे गए हैं उन सब को तू करम जान यानि उनको करम से होने वाले नाम उठत नाम बठत नाम सोत जाग गए नाम खाते नाम पीते नाम सोत लाग बे चृलिस मेद है के युद्रुवेद के मंत नम्बर 15 हमां कहा एम कर तु समर कलवे समर कर तु समर यानि वो अपने कारिया करते करते करिया है होती है स्वचिदा नंद घ्रवर्म के दौरा दो घ्यान दिया है संपन होने वाले जान है इस परकार तत्वा से जान कर बता है अब 34 में कहा कि उस ज्ञान को तू सचीदानंद घंबर्म की वानी मजोवर नित है तत्व दर्शी ज्ञानियों के पास जाकर समझ उनको भली बाती डंवत परणाम करने से उनकी सेवा करने से और कपट छोड़ कर शर्टा पुर्वक परसन करने से वे परमातम तत्व क भली बाती जानने वाले ग्यानी भातमा तूझ को तत्व ग्यान का उपदेश करेंगे वो तत्व दर्शी नहीं अब वो सचीदानंद घंबर्म की वानी आपको थोड़ी सी सुनाएंगे उसमें कैसा निरना ग्यान किया है कौन सी साधना करनी चाहिए कौन सी ना करनी चाहि 16 के सलोक नुमर 23 और 24 में कहा के अर्दुन जो साश्ट रविधी को त्याक का मनमानी पूजाएं करते हैं मनमाना आचन करते हैं उनको उनकी ना गती होती है ना उनको कोई सुछ प्राप्ती होती है और नहीं उनका कोई सिध्धी प्राप्त होती है योजलेस इसलिए इससे अर्दुन तेरे लिए करते हो राय करते हो की विस्था है जो करने चाहिए ना करने चाहिए त्यागने चाहिए या ग्रहन करने चाहिए उसके लिए सद्गरंथ की परमान है किसी की दंद कता पर विश्वास मत करना अब क्या बताते हैं सट दर्शन सट बेख कहावे बहुविद धुन्दू धार मचावे तीरत बरत करेतर बीता बेद पुरान पड़त है गीता योभी बैदा है बैदे से बेद अलहदा योभी बैदा बैदा माने योजलेस व्यर्थ साधना है के सट दर्शन सट बेख कहावे ये जैसे सन्या सीग जो होना गिरी पूरी सन्या सीग वैसनो नागगा और ये नाथ ये छे परकार के ये तो इस तरगुन उपासक हैं तीन नो गुन रजबन गरुमा सत्कुन विश्मत अमुन शिवजी के उपासक हैं ये विशे हम कहा है बेक रहे इनको कोई गान नहीं यहां पर मातना कहते हैं कि चार संपर्दा बावन दवारे जिनों नहीं निज्ञ नाम डिचारे अब ये क्या पढ़ है गीता बेद पुरान पढ़त है गीता और तीरत बरत करें तरवीता वेथों में गीता में कहीं तीरत और बरत करन की नहीं गीता जी अज्याय नूम issue के स्लोक नंबर 16 में कहा कि अरजुन यह साधना यह योग ने तो अधी खाने वाले का ने बिल्कुल ना खाने वाले का यानि विल्कुल ना खाना वरत रखना कभी सफल नहीं होता तो यहां कहते हैं तीर्थ बर्त करें तर्बीता बेद पुरान पढ़त हैं गीता चार संपर्दा बावन दुआरे जिनों नहीं नांड चारे माला घाल हुए हैं मुक्ता सटदल उवाबाई बकदा अब गीता पढ़त हैं अन्यों कहें मौल मंतर के हरे राम राधे शिरी राधे राम राम हरे राम करशन करशन राधे राधे ओम नों मैं शिवाए और गीता में किता ये मंतर नहीं बेद पढ़ें पर भेद ना जान ये बांचें पुरान अठारा जड़कू अंधे पत्ते खवाऊं ये भूल गे सिरजन हारा बेरागी बेराग नजाने बिनसत गुर नहीं चोट निसाने बारे बाट बिटम बिलोरी ये सट दरसन में भगती ठगोरी इन सट दरसनियों में इस है परकार के जितने भी सादो संत हैं ये गिरी पुरी वैशन उपासक किर्शन जी के उपासक ये नाथ पर्मपरा के कहते हैं इनमें ठगगी की भगती है वेर्थ भगती है जीवन नश्ट करने की ये आपको मुर्ख बना रहे हैं सन्यासी दस नाम कवावें हैं सिवशिव करें नसन से जावें निर्बाणी नीकत निसारा भूल गए हैं वो बिर्म दवारा ये बिर्म तक भी ना जानते शिवजी को परमात्मा बनाए बैठे हैं सुन सन्यासी कुल कर्मनासी बग में प्योंदी भूल ले धोंदी छल्चिदर की भगती ना कीजे आगे जवाब कहो क्या दीजे जंगम जैनी फोकट फैनी नामना चीन्या गुरु गुण हीना नगन निरासा तनकुतरासा पसू पराणी स्वान समाणी ये नंगे फिर्ते हैं जैनी बीर और ये नागा अपसादू भी कहते हैं नगन निरासा ये निरास जाएंगे इनको कुछ भी हाथ नहीं लगेगा और तनकू तरासा अब इसी बुंडी सरदी में गर्मी में ये नंगे अंडे अपसुपन का अपना अंड्या गरोगे निवस्तर अपस दके खाओगे अब प्रमात्मान कितना सुंदर श्रीर दिया बुदी दी इसमा अपना सब बैतरी के से रहो और भक्ती करो सच्छाद ना करो कहते हैं नगन निरासातन कुछ तरासा पसुपराणी सवान समानी पसुपराणी सवान की कुछते के तरह नंगे फिरते हैं बेद पुराणी कथा कहानी पड़पड भूले अर्थ ना खुले कहते हैं बेद पुराण पड़े नोंने और उनकी कथा कहानी अपने अक्षाब से बणा वैठी नोंने अर्थ समझ मनी आए वेद और गीता और ये पुराण क्या समझाते हैं बैरागी सन्यासी सेवडे तन पर छार लगावे हैं ये पांचो नार पचीसों लड़के धुंदु धार मचावे हैं अब क्या बताते हैं के घर छोड़ दिया बैरागी बन गया एक नारी चाग दिनी पांच नारी गैल बे और पाया नदवारा मुक्ती का सुखदेव करीब उसेल बे एक नारी चाग दिनी प्रमात्मा की महिमा से प्रिचित होकर पुन्यात्मा कहते हैं अपने घर बार चाग कर पत्री को छोड़कर जंगल में चला जाता है सन्यासी बन जाते हैं बैरागी बन जाते हैं नारी को औरत को इस्त्री को किस लिए छोड़ते हैं कि वो भक्ती में बाधक है और प्रमात्मा कहते हैं एक नारी त्याग दिनी पांच नारी गैल बे गैल बने साथ में और पायाना दवारा मुक्ती का सुखदेव करीब उसेल बे अब एक नारी यानि इस तरी तो छोड़ दी तुने बाधक समझ गए के तेरी भक्ती में बाधा करेगी और ये पांच नारी गैल बे काम करोद बो लोब एंकार इन नत्याग बेटा जब बनेगा बेरागी और फिर क्या सांग काट है कंथी माला और मर्गचाला शेर पएजटा रखा हुए है कंथी माला और नोग Bell कर ये तो जरूरी चाहिए कंथी कंथी तो मु하고िगी क्या नाम से हुएगी इस सत्सादना से मर्यादा से रहने से पूरे गुरु से उपदेश लेकर वोक्स होगा इन बनावटी बाई है आडमर से कोई बगती में सही होग नहीं मिलेगा आपको कंठी माला और मर्गचाला ये शर्पए जटा रखावे हैं बगवान के मर्ग में और ऐसे बंडेला है जैसे काम करें ये भगत थोड़े ही तन के योगी मन के भोगी गुलर पेट पड़ावे हैं गुजबीरज का मरमना जाना ये भदर भेख बनावे हैं बड़िया दाड़ी डूड़ी रखा कर बड़ी केश बना कर खूब चमक दे कपड़े पैन का है अन्यों को बहुत सुंदर बन कर बंठन कर चालना ये सादू बन कर परमातमा कहते हैं कंठी माला सुमरनी पैरे से क्या हो कंठी माला सुमरनी पैरे से क्या हो उपर डूंडा साधू का तन अंतर रख्या खो करवा और कोपी न लिये जो बनखड गुफा बना हुए हैं खुद्या कुती घट में दूती फिर गरी दवारे आ हुए हैं कहते हैं करते हैं छोड़ चला जंगल में जाका गुफा बना लिए फिर स्यामन भूख लागी फिर दख्ये खाना आया गरिष्टी के दवार गाम में जीए माई जीए माई जीए माई और माई दो रथा है ना गर में बनी बनाई रोटी में ले चीए बगती का पता चला नहीं बे मतलब होक है बाउक अज मूर खान के बैकाई से जा बैठा जंगल में अब खाना लिने के लिए फिर गाम में दख्ये खाना आया करवा और कोपी लिए जो बनखंड गुफा बना हुए हैं खुद्या कुटी गट में दूती फिर गरही दवारे आवे हैं खाकी और निर्बानी नागा ये सद्ध मात चलावे हैं रन सिंगे तुरही तुत्कारा फिर गगड़ भांग घुटावे हैं अब ये बांग कोपी हुए हैं के गर्ता छोड़ जाए हैं अपनी प्रेरना से पगवान पाने की फिर उड़ावा कुण बायाद फिर ये नह से हम गेरे राखें के गुरू वो दिखे ना नो कभी चंता सी करता चेल लाग वो गर्याद आ गया नो बांग गोटे ले एक मारे का ठूटाओ पड़ा रहा है फिर उसारा जाए है कदे भागना जातों मारे पासे इननों वहाँ अपनी मजबूरी हो जाती है उनको रोकना फिर कैसी कैसी साधना करते हैं कासी गया परियाग महोद जगनात कूँ जावे हैं लोहागर और पुषकर परसे द्वार का दाग दगावे हैं योभी बैदा है बैदे से भेद अलएदा योभी बैदा बैदा क्यों जाना हम सत्गुर बेंटे जो जाना कहती हैं सब बैदा है वर्थ है फिर पूछा कि आप जिन बैदा कैसे जाना गरीब दास जी से पूछा कि हमने सत्गुर मिल गए इसलिए पता लगया हमें वो परमेश्वर स्विम्तत्व दर्सी संत रुपाई थे कबीर जी उन्होंने बता गिया इसलिए पता लगया ये बैदा है काकड भांग तमा खूपी हुए बकरे काट तला हुए है और सन्यासी संकर को भूले ये बंब महादेधा हुए है बताओ ये बगवान नहीं बूल गए संकर का भी नाम ना लेते हैं आपने देखे होंगे कावड लावनी है बंब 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 अब अगवान संकर का नाम भी ना लेते हैं बंब बंब भंब भी कोई मंतर है यो साहरा दिन टाइम वेस्ट करना ली बात है ये दस नाम दया नहीं जाने गेरू कपडरंगा हुए हैं पारवर्म से परिचित को ना ये सीव ने करता ठैरा हुए हैं उस पुर्ण प्रमात्मा का ज्यान नी और शीव जी ने करें मरतुन जे कालज जे सर्वेश और महेश और अद्रोवा मुर्ण के कोई माता पिता नी हुआ वावाई वक्ष आसन करें कपाडी ताडी उपर चरन हला हुए हैं अजब पासेती मरहम नाही सब्दम खाली जाओं है अब आसन करें हैं जोसे आपने देख्या टेली विजना पाओं हैं लोगान मुर्ख बढाओं हैं पेट ननो गुमाओ उट पेट के गुमाने तो बगवान मिल जागा बता प्रमात्मा की विद्य है वो करते नहीं कहते है अजब पासेती मरहम नाही सब्दम खाली जाओं हैं उस अजब पाशा जाब सत्नाम के जाब का पता नहीं सारे सांस वेर्थ जा रहे हैं आपके चार संपर्दा बावन दवारे बैरागी अब आए हैं ये कूडे भेख का लका बाणा संतों देख रिसा हूए हैं अब ये क्या करते हैं जो इनको सचा ही बता दे कि ये सादना गलत है, जो साद वो संत कोई ही बता है इन चार मुक्ति भी ना हो इनकी दोशाद ना कर रहे हैं और उस्त लोग कर सास्व सथान तो इनको मिलेगा कहां से ही कहते हैं इतना ग्यान दे वो सचा गुरू हमको अच्छा लगे वो सथ गुरू कहलाता है तीरत बरतों फेरें खुला सा जो पानी गलजात पता सा ओ तालिब सुपने नहीं आया अश्ट कमल खोजी नहीं काया यो भी बैदा है वैदे से भीद अलेदा यो भी बैदा कर्तिक मास महातम नावें गया परागों पेंड वरुआवें कर्तिक मास महातम नावें गया परियागों पेंड वरुआवें रसना राम रट्या ना कोई अगली पिछली सारी खोई राम रट्यावा ने सतनाम का जाप नहीं किया पढडे पाथ पढ़ें बवभाती ये हैं जमकें करके नाती सुतक पातक जिम्मन जाहीं ये साथ जनम सुकर के पाहीं पहर जने उफूले फाले हैं बामन होके बोगर घाले हैं उजड़ खेडे जोटा मारा ताते ब्रामन का मुँ काडा करते हैं खरकी जोन धरोगे देही भूल गए वो सबद सनेही करते हैं बैल का उपर एक गदे का बाहर रख के पोथियान गूमते फैरते हैं सास्तराज करते हैं करते हैं खरकी जोन धरोगे देही गदे बनोगे तुम भूल गए वो सबसे नही परमात्मा को भूल चुके हो कहते हैं सूर जंगली खाते हिंदू भूल गए वो बाना भूंदू हरी बरहतर अवतारा जाकू भक्सन करें गवारा अब दोनों धर्मों को हिंदू और मुसल्मानों को लताड रहे हैं परमात्मा कहते हैं हिंदू तो सूर खाते हैं मास खाते हैं और मुसल्मान गाएं खाते हैं तो कहते हैं तुम दोनों ही नरक मजाओगी हिंदों को कहते हैं कि तुम एक तरफ तो कहते हैं कि भगवान ने ब्रहा रूप धारन किया सूर का रूप धारन किया और फिर उस ब्रहा को तुम खा रहे हो निरलग जो सूर जंगली खाते हिंदू भूल गए वह उबाना भूंदू हरी बरहा धरे अवतारा जिसको भखषन करें गमारा फिर मुस्लिमानों को कहते हैं हक हख करते हैं हक का 30 रोज़े सांबत रखा सांज पड़ी जब मुरगी मारी उस दरगा में होगी खमारी कहते हैं सारा देन तबुखे मरे 300 देन रोज़े करते हैं काजी खलक मुल्क को देखो सब गट एक बाना पेखो गव बना से आदम खोरा काजी मुला गारत गोरा जो गाएं को खाते हो तुम कहते हैं तुम्हारा नास होगा मुसल्मान इमान नम कीजे परदवारे गल छुरी ना दीजे भोजन छोड उरुदिर क्यों खाई कहते हैं मुसल्मान इमान नम कीजे कुछ दया करें और परदवारे गले छुरी ना दीजे किसी पराणी का गल मत का डै कहते हैं बोजन छोड रुधिर क्यों खाई काजू किसम सेव संत्री हलुआ पकोड़ी कचोड़ी इतने सुंदर आहर बगवान दे रख्या और फिर बोजन छोड तुम लव मास काई रुधिर क्यों खाई मुसल्मान इमान नम कीजे परदवारे गल छुरी ना दीजे बोजन छोड रुधिर क्यों खाई दया बिना दर्वेस कसाई तुम भगत कहाओ और जिसम दया नहीं हो तो दुष्ट है तो कसाई है दया बिना दर्वेस कसाई जिसके दया नहीं हो सादू बना मुसल्मान है ना हिंदू है जिसने इतनी दया नहीं मुख मुंदें और जूठा खावें आप दस्त लेवें नहीं धावें घोरी पिंड जेन चब धर्मा भूल गए साई गट गर्मा अब जैनियों को लता रहें परमात्मा जैनि जोग विजोगम साध्या भूल गए उस अगम अगादा बिना बंदगी जूठा रिसका वैसे आप उतर कहा हूए किसका जैनि जुलम गुलम योगेला जैसे है तेली का बैला घर ही को सपचास पियारा यो भूल गए साहव दरवारा जैनि जनम जुआ जो हारो हो ये पांचों इंद्री कसकस मारो मन मुर्ती का मरमन जान्या ताते जनम जनम हो सवाना जैनि जल्ठल पुरस विराजे है जाकी सकल घड़ा वलबाजे घटमे निर्कुन निर्बानी जैनि जाकी सार न जानी यो भी बैदा है बैदे से भेज अलेदा यो भी बैदा बैधा क्यों जाना हम सत्गुर भेंटे नू जाना अब क्या बताते हैं के जैनी जोग बिजोगम साध्या और भूल गए उस अगम अगादा जैनी जुलम गुलम युगेला और जैसे हो तेली का बैला घर ही कोस पचास पियारा भूल गए तुम साहब दर भार जैनी जनम जुआजों हारो यव पांचों इंद्री कसकस मारो अब क्या बताते हैं के जैनी जुलम गुलम युगेला और जैसे हो तेली का बैला घर ही कोस पचास पियारा भूल गए तुम साहब दर भारा जैसे जैन धर्म के अंदर आपने आज सुबह के सच्च में पढ़ा देखा महाबीर जैन जी के जीव की क्या दुरुक्ती हुई है एक पुस्तक है आओ जैन धर्म को जाने उसके 293 से 296 प्रश्ट पर लिखा है अब थोड़ी सी जलग दिखानी पड़ेगी क्योंकि ये जैनियों की तर्चा आएगी इसमें जैनी जनम जुआ जो हारो हो पांचों इंदरी कस कसमारो कहते हैं जुआ सा हार कर जाओगे जो साधना तुम कर रहे हो जैसे जुआरी हार कर आत्रों सलता जाया कर रहे हो लुट गया अब देखो एक थोड़ी सी जलग दिखाएंगे जादा ले एक पुस्तक है आओ जैन धर्म को जाने और इन ही ये लेखे कहें परविन तंदर जैन एमने सास्त्री आओ जैन धर्म को जाने परकासक हैं सिरी मती सुनीता जैन और लेखे कहें परविन तंदर जैन एमने सास्त्री जंबू जी फिस्तनापर विशेश परकरण 293 परिश्ट पर श्री महाविर भगवान के अन्य कौन कौन से नाम है इसमें ये पांस नाम बता रहा कि अब यहां से शुरू होता है कि महाविर श्री महाविर भगवान के जीवन का कथन कहां से प्रारम होता है उत्र है पुरूरा नामक भील की प्रियाय से एक भील से पुरूरा भील कौन था उसने क्या किया वो पुस्कलावतीस जेस की पुंडरी कीडी नगरी में एक भीलों का रादा था श्री महाविर भगवान काजी पुरूरा भील की प्रियाय माने सरीर से कहा गया पहले सौधरम सुरग में एक सागरवाल की आयूवाला देव हुआ उस सुरग से कहां गया सुरग से कहां गया के भरत चक्रवर्ती की राणी अनंत मती से मारिची नामक जेश्ट उत्र हुआ यानि रसब देव का पोता था ये मारिची और यही आगे चलके माविर हुआ फिर मारिची के सरीर से माविर भगवान का जीव कहां गया ब्रम सुरग मजेव हुआ फिर ब्रामन हुआ फिर सुरग मगया फिर ऐसे ऐसे फिर सुरग अब हम यहां आते हैं दो सो पे चानुवा प्रश्ट पह निगोद से निकल कर स्री महाविर भगवान का जीव कहा गया अनेक भव यानि श्री धारन की यो जो इस परकार है एक हजार आख वर्ष के भव असी हजार सीप के श्रीर बीस हजार नीम वर्ख के भव नबे हजार वार केले के वर्ख के भव आफ़ हजार बार छंदन वर्खस के जोई पांच क्रोड बार कनेर वर्खस के शरीर आठहодार बार वैस्या के जोई 5 क्रोड बार सिकारी 20 क्रोड बार हाथी के भावव जोई और 60 क्रोड बार गदा ओतरा गजोगी है 30 क्रोड बार कुट्टे के सरीर RAM साथ क्रोड़ बार नपुर्शंक के भव, बीस क्रोड़ बार स्त्री, नब्बै लाख बार धोबी, साथ क्रोड़ बार घोड़ा, बीस क्रोड़ बार बिल्ली, और साथ लाख बार गर्व पात्स्यमरण, और केवल असी लाख बार देव प्रियाय को प्राप्त हुआ, असी ल पर सातवा नरक में गया और दोस्सोच्छडवा प्रिश्ट पे फिर कहां गया सिंग गिरी प्रवत पे सिंग हुआ फिर पुने पर्थम नरक में गया फिर यह नो हो आगे दिखाता है फिर के हो आखर में कि जंबू दीक्स छतरपुर नगर में नंदी वर्धन राजा की वीरमती रानी से नंद नामक नामका पूतर हुआ नंद का जीव कहां गया पुस पूतर विमान में देव हुआ तनंतर तीचोबिश में तीरत कर श्री माविर भगवान हुआ और परसन है कि श्री माविर भगवान के जीव जीव ने कितने पाखंड मत चलाए श्री महाविर भगवान के जीव ने यानि कितने पाखंड यानि बकवाद साधना चलाई इन ही का ये उतर दे रहे हैं तीन सो साथ पाखंड मत चलाए बकवाद साधना चलाई जो आज वरतमान में जैनी जिन साधनाओं को कर रहे हैं वो मावीर जैन द्वारा ये पाखन साधनाओं हैं ये हो सचीदानंद घनबरम की वाणी जिसमें बहुत विश्तार से सब निश्करस निकाल के बता है जैनी जनम जुआ जो हारो पांचों इंद्री कसकस मारो जैनी जुलम गुलम यो गैला जैसे हो तेली का वैला जैनी जुलम गुलम यो गैला जैसे तेली का वैला एक तेली का वैल होता था तेली होते थे उसमें जैसे कोलू होता है कोलू में एक वैल को जोत दिया जाता था और वो सारा दिन कुसी एक फिक्स राउंड में घूमता रहता था ऐसी सुब़ शल्य के शाम तक जब तक वो मरता बैल उस तेली के ही उस कॉल्व में एक ही सथान पर चकर काटता रहता तो ये बताते हैं कि तुम इस काल के साधना करके उस तेली जैसे बैल बने हुए हो कभी सुर्ग में गए फिर गधे बने कुते बने सुवर बने फिर देवता बने फिर गधे बने अब प्रमात्मा क्या बताते हैं ये अरहत का कुवा लोई या गड़ बंद्या है सब कोई कीडी कुंजर और अवतारा हरहत दौर बंदे कई बारा ये चतुर्बुजी बगवान कहावे हरहत दौर बंदे सब आवे ये कोटिक करता फिरता देख्या हरहत दौर कहुं सुन देख्या अब प्रमात्मा कहते हैं जै कोई कहा हमारा माने है तो सत लोक में सचखंड के अंदर निश्चे आने तो प्रमात्मा हमें बताना चाहते हैं कि जो साधना तुम कर रहे हो करते आये हो उससे ये दुरुगती सभी प्राणियों की हुई है कहते हैं एक नारी त्याग दिन नी पांच नारी गैल बे पायानद्वारा मुक्ती का सुखदेव करीब उसेल बे तो प्रमात्मा सत्षाधना जो जब तक जीव को नहीं मिलती ये चे गर्त्याग का किता दके खालो चे कितनी साधना करलो पूर्ण संत नहीं मिलेगा और सत्षाधना नहीं मिलेगी तो इसकी दुरुगती समाप्त नहीं हो सकती तो वो सत्षाधना वो तत्वज्यान इस दास के पास उखलब्ध है। आप आओ और अपने सब मित्र प्यारों को समझाओ, अपना कल्यान करवाओ, बोलो सत्गुर्देर, सत्षभुरु आए अभमुन श्रद्धालों के अनुभव जानते हैं, जो जगत गुरु तत्वदर्शी, संत रामपाल महराज जी से दिक्षा प्राप्त कर चुके हैं, तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ती मार्क पर चल रहे हैं। नमस्कार जी, सत्थ साहिब, क्या नाम है जी आपका? उर्वसी साहू, कहां से आएं जी आप? संत रामपाल जी महराज जी से नाम दिख्षा लेने से पहले आप क्या भक्ती साधना करते थे? सद्गुरु रामपाल जी महराज जी की सरण में आने से पहले मैं क्रिष्ण को बहुत इश्टकी रूप में मानती थी, उसकी भक्ती करती थी और सनीवार का व्रत भी करती थी, मैंने तीन साल तक 93 सनीवार तक व्रत किया था हमारे जीवन में इतना दुखाया, इतना दुखाया कि परमात्मा की तलास करते-करते बहुत ठग गए और जैसे कि मैं बच्पन से ही, बच्पन से ही, साथ साल की उम्रस नहीं मेरे घर की लोगों को बोलना इस श्टार्ट कर दी थी कि पूर्ड परमात्मा इस प्रित्थी पर आने वाले हैं, और मेरे को अपनी मिशन को सहयोग देने के लिए भेजे हुए हैं, वो समाज में व्याब तो बुरायों को जयर समेट मिटाएंगे, जैसे कि जहेद प्रथा, नसा खोरी, रिस्वत, ये सब जो है ना उस सब को हट आएंगे और सत्युक जैसे समय स्थाफित करने वाले हैं, और मेरे को 2016 में भी मिलने वाले हैं, ये भी बताया था, क्या आपको समय की जानकरी थी, आपको जो महापुरुस जिसके बार में आप बच्पन से अपने परिवार वालों को बताते रहे हैं, वो आपको कब करने लगी, क्रिश्णो को हमेशा अपने साथ रखती ती, इसकुल जाती थी, तो उसके अपने बस्ते में छिपा करने जाती थी, और देखती थी, इसकुल के जो हमारे सर मेडाम है, उन लोगों सो भी ज्यान चर्चा करती थी, कि पूर्ण परमात्मा ऐसा होता है, वो आने ज्यान जर्चा भी कबीर के दोहे में क्या करते थी हम लोगी स्कुल में, जो गात्री मंत्र है वो भी जाप करती थी, रमायन का पाठ करती थी, गीता का, बचपन से ही बहुत पूजा पाठ करती थी सभी देव देताओं की आप संत्रामपल जी महराज जी की सरन में कैसे आई? दूसरे जो चले हैं, तो उसी मारग में कुछ नहीं रता था, और अगर मैं चली जाती थी उसी मारग में, तो बहुत काटा-काटा सवजा था, तो मैं जश्ट आई कॉले से, उसके बाद दोपहर को सो गई, थोड़ा सा नीन दाया, उसके बाद सद्गुरू रामपल जी मह आपके, गुरू नहीं है, वो तो मैं जानती तो आपके गुरू नहीं है, वो तो मैं जानती उसी मैं और भी महु नाम दिक चले पया और जीवन से बहुत हार चुकी थी तो संत्राम पाल जी। वो क्या है ना कि आत्मा परमात्मा को पहचान सकते हैं इसी प्रकार मेरे आत्मा ने भी गवाही दिया तब ही मैंने कहा कि ये भी मेरे गुरुदे हैं उसके बाद मैंने संत्रामपाल जी महराजी से नाम दिख्चा लिया देखिए जो भी सरधालू संत रामपाल जी महराजी से नाम दिख्षा लेता है तो उसको अध्यात्मिक लाब होते हैं, बहुते लाब होते हैं, सारी लाब होते हैं आप से जाना चाहेंगे कि संत्रामपाल जी महराजी से नाम दिख से लेने के बाद आपके जी उन में क्या बदलाव आया? आपको क्या लाब हुआ? सबसे पहले मेरे को लाब तो अध्यात्मिक हुआ, मैंने एक दिन परमात्मा से खा था कि गुरू जी मेरे को इस लोग मेरे को सत्लोग जाना है, मुझे नहीं रहना परमात्मा तो गुरू जी एक दिन आये सत्गुरू रामपाल जी महराज जी और बोले कि बेटा आपको मैं आज रात को सतलोग ले जाओंगा ऐसे करके, उसके बाद संतरामपल जी महराज जी आए, मेरे हाथ पकड़ कर बोले कि चलो जाएंगे सतलोग ऐसे करके, अपने मम्मी को बता देना बेटा ऐसे करके बोले, तो मम्मी को जश्ट मैं बताई, कि मम्मी मैं सतलोग जाने वाली हू अब डरना मत मेरे को कुछ नहीं होगा सद्गुरु रामपाल जी महराजी मेरे साथ है ऐसे करके क्या उस टाम पे आपके माता पीटा ने या आपके घरवालों ने संद्रामपाल जी महराजी से नामदिक सा ले रखी थी जी हाँ संत्राम पलजी महराजी से मेरे परिवार वालों ने मेरे मम्मी ने भी नामदान लिया था उसके बाद क्या होता है उसके बाद गुरु जी आये और मेरे हाथ पकड़ कर ले गए उसके बाद जश्ट हम लोग जश्ट पहुंचे एक काली रंजन की लोग काली रंजन का लोग जहाँ पर आये वहाँ पर मैंने कहा कि गुरु जी मेरे को काल से बहुत डर लगता है मैं नहीं देखूंगी उसको ऐसे करके आग बंद कर लिए और सद्गुरु रामपल जी महराजी ने कहा कि बेटा आप चिंता मत करो मैं आपके साथ हूं उसके बाद हम लोग त्रिकुटी पर आए त्रिकुटी पर परिच्छा हुआ वहाँ पर तो सद्गुरु रामपल जी महराजी वहाँ छूप गए उसके बाद छूप गए उसके बाद जो बहुत सारे देवी देवता है ना अपने अपनी लोगों का प्रोलोभन लेकर मेरे पास आए बहुत बजार जैसा था वहाँ पर बहुत सारे प्रोलोभन दे रहे थे मेरे को कि आपको यह पद्दूंगा यह पद्दूंगा ऐसा करके लेकिन मैंने कहा कि नहीं मेरे कुछ भी नहीं चाहिए बहुत रोई मैं सब्нова G wandering सब्नगुर हुए उसके बाद सद्गुरी महाराज सब सबेखते सब्सक्राइब सब्सक्राइब शेंने कि दुनिया की कोई सब्सक्राइब और कुछी हम इस के बाद कि पेटा ऐसा ही कि हरंस में ऐसा ही गुन हूँ सद्लोक जाते समय परमात्मा ने मेरे मेरे में पूरा सिल संतोस भीविवेक्च भमात जो सद्लोक जाने का जो गुन होता है ना व्यक्ति में वहीं पूरा इस्थापित कर दिये थे उसके बाद सद्गुरु रामपल जी महराज जी ने कहा कि बे प्रिस्निया संख ब्रहमांड की रचना की हैं और मेरे बीना इनसान एक तीन कभी नहीं उठा सकते लेकिन इतना हंकार हैं कि इनसान मुझे को समझना ही नहीं चाहता हैं लेकिन कोई बात नहीं बेटा बहुत जल्द सत्यूग जैसा समय स्थापित हो करी रहेगा मैं चाहूं मंत्री जभी की बुद्धी को बदल सकता हूं लेकिन मेरा कुछ मिसन है बेटा और लीला करने वाला हूं उसके बाद में बहुत जल्द सत्यूग जैसा समय स्थापित करूंगा उसके बाद गुरु जी ना मेरे को सत्यूग जैसा समय उसमें ले गए तो मैं बोली कि मेरे को ब्रहमभविष्णु महस के लोक में ले गया उसके बाद काली रंजन का जो गुपत लोग रहता है ना महसी रूप में वही पर ले गए उसके बाद वहाँ गये उसके बदेखी की बहुत बड़ा सिव लिंग था वहां पर उसके बाद वहां प्रवेस करती जश्ट इतना बेकार धुन था वहां का बहुत ही खाराब था, मेरा सरदर्द होने लगा, तभी मैंने गुरूजी से कहा कि गुरूजी यह क्या है से करके, तो सद्गुरू रामपाल जी महराज जी ने कहा कि बेटा ये तो सीव का लोग हैं, जहां गुपतरूप में राते हैं काल नि तो मैंने कहा सद्गूरु रामपाल जी महराद जी से कि गुरू जी मुझे इस लोग में नेराना है ऺड़ Means आनोशेरीो जा एकी हम आधेशारी तो जृद गूर्ध भी इस लोग का याद आता है नग्ष सिरदर्द होने लगता हैं बहुत ही पेकार है उस लोग का इस इसके बाद हम लोग नर्क लोग में देखें, नर्क लोग में काली रंजन व तपत-सिला में सभी जिवो को भूर रहे थे, गरम तेलदार रहे थे, बहुत गर्म खंभे पर बांध कर सभी जिवो को उसका जो बुड़े कर्म का फ़ल दे रहे थे, और सद्रगुरु रामपाल जी महराज जी ये लोग तो बहुत ये लोग तो अपना मनुफ से जीवन ही बेकार कर गए प्रमात्मा आपको नहीं पहचाने ऐसे कर तो प्रमात्मा कहें बोले की कोई बात नहीं बेटा धीरे-धीरे सभी समझ जाएंगे मेरे को ऐसे कर तो उसके बाद कहां जाते हैं आप उ सबी संदों से मिलायां वह पर सट्संग के परमात्मा इतना सांती इतना जा आत्या वाता वाता रहन था यहां तो बिल्कुल भी नहीं है वह ऐसे बहुत ही अच्छे वाता रहन था और क्या देखते हैं आप सद्र्में अक् desta संत रांपाल जी माहां जी की अजिव ही से बात से मिला सद्गुरुरामपाल जी महराथ जी ने कहा कि मैट आपको कुछ खाना एसर करके तो मैं बोले कि नईा गुरुजी मेरे को कुछ भी ने चाहिए बस आप मेरे साथ रहना हमेशा भी आजए इसके बाद महाजुना सेभ संत्रे वहां के पेड़ इतने लटफत थे इतने इसके साहर में देखते हैं और कि वर्णन करना चाहेंगे आप वहां पर हमने गार्ण देखिए यहां ऐसा है आ है सु नहीं आजिए हम इस संसाar में देखते हैं कि बह। सारे जीव जन्तो हैं जो तड़पा रही हैं बहुत सरी ऐसी चीज़े देखते हैं आप सी लड़ाई देखते हैं आप सी रागवेस देखते हैं किसी की बड़ी बिल्डिंग देखते हैं किसी की छोटी बिल्डिंग देखते हैं इस परकार की बाते भी क्या आपको सतलोग में देखने को मिली देखिए आपने अपनी माता जी को बताया कि संत रामपाल जी माराज मुझे सत लोग लेके जाएंगे आप चिंता मत करना कितने दिन तक आप इन लोगों की सहर करते रहते हैं और कब आप अपने सरीर में आते हैं इसके दोरान भी आपने कुछ देखा हो तो आप हमें बताये उसके बाद जब मैं सत लोग चली गए थी तो मिरे घर के लोग बोलते थे मेरे मम्मी को कि यह क्या हो गया यह कुछ भी नहीं कर रही हैं बोल भी नहीं रही हैं हम लोग इसे बात नहीं कर रही हैं इसको भूत पर रहा ऐसे तीन दिन तक आपका सरीर अचेत पढ़ा रहा आपके घर पे मेरा सरीर अचेत पढ़ा था और सद्गुरु रामपाल जी महराज जी मेरे यात्मा को सतलुक लेकर गए थे उसके बाद जब आप अपने सरीर में पुने आते हैं तो उसके बाद क्या मतलब किस नजर से लोग आपको देखते हैं और क्या रियक्ट आपका होता है आपके परिवार वाले आपसे क्या बात करते हैं उसके बाद मेरे परिवार वाले बात करते हैं कि क्या हो गया था तेरों को ऐसे करके बोलते थे जो पिछले घर में जो भी घटना हुए थे वो सब बोलते हैं तो म हपूर परमातमा सत्गुरू रामपाल जी महराजी को ले गए थी, यहाँ कुछ भी नहीं है, यह काल का बहुत बड़ा खेल हैं। कितनी अचरजवाली बात है बेंट जी की, लोग नहीं विश्वास कर पाते इस बात पर की, मरने के बाद कुछ ऐसी चीजे हैं जो आप बता रही हैं। लेकिन सत्गुरू रामपाल जी महराजी के निवाई एक ही बात बोलते हैं जो आपने बताई। इसी तरह का नजारा वो भी सत्गुरू नहीं देखकर के आई हैं। आप उन लोगों को क्या कहना चाहेंगे। हमने देखा हैं सत्गुरू रामपाल जी महराजी ने हमको दिखाया है कि स्वर्ग नर्क भी हैं और उससे उपर सत्लोग है पूर्ण परमात्मा का जह जाने के बाद इंसान वापस नहीं आता है संसार में। लेकिन आज जिस तरह का गटना करम है कि संत्रामपाल जी महराजी जेल में है। जी बोलते रहते हूं थकते नहीं उसके नाम लेते हुएं तुम्हारी स्थगुरू रामपाल जी महराजी जेल से बाहर आकर दिखाये तभी मैं मानूंगा उसको पूर्ण परमात्मा तो मैं बोली कि नहीं आप ऐसा उसको चैलेंज नहीं कर सकते हैं असे चैलेंज मच किया करो आप उसको ऐसे करें तो बोले कि नहीं आकर दिखाये तभी मैं मानूंगा उसके बाद उसी दिर रात को 11 बजी सद्गुरू रामपाल जी महराजी हमारे घर में आये उसके साथ चार भगत जी भी लोग थे उसके बाद सद्गुरू रामपाल जी महराजी दस मिलड तक बहुत दर्वाजे के पास ही खड़े रहे मेरे मामा ने देखा गर्मी के दिनों था तो विस्तर पर वही पर आंगान में सोये हुए थे सद्गुरु रामपल जी महराजी को देखा उसके बद बुलाए हाथ जोड़कर कि आओ महराजी आओ ऐसे करके सत्गुरु रामपल जी महराजी को दिखाई दे रहे थे उसी को दिखाए दे रहे थे, क्योंकि सद्गरू राम पाल जी महराज जी ये प्रूब किये उसको कि मैं हिपूर्ड परमात्मा हूं, मैं जेल से बाहर भी आ सकते हूं, ऐसा नहीं है। उसके बाद जो आपके मामा जी थे, जो ये बोल रहे थे, कि आपके गुरू जी जेल से बाहर नहीं आ सकते, तो फिर उसके बाद उनकी क्या प्रतिकिर्या रहती है इस बात को लेकर के। महराज जी से नाम दिख्छा लिया, तभी एक दिन मैं तलाब में ऐसा ही पर्द होने के लिए नीचे उतर रही थी, तभी सद्गुरू रामपाल जी महराज जी ने कहा कि बेटा आप पर को नीचे मत रखना, वहां पर बहुत निकीला चीज है, आपके पर चुप जाएगा उसके बाद जश्ट मैंने निकाल कर देखा, जश्ट पर रखने वाली थी वही जगह पर, तो वहां पर किसी ने सराब की सीसी को पी कर फोर दिया था, वह बहुत निकीला था, अगर चुप जाता तो बहुत मेरा पर कर जाता, एक बार सद्गुरू रामपाल जी महराज जी कि सरान में आ गई थी, तभी सद्गुरू रामपाल जी महराज जी ने कहा कि मेरा एड्मीसन नहीं हो रहा था, मैंने जब तेन क्लास में थी तो बहुत मेरे साथ अन्याय हुआ, बहुत दुख है हमारे जीवन में, फ़र्ष्ट एयर का एड्मीसन हुआ, एड्मीसन था, ए उसके बाद सोचा कि क्या करूं तो सद्गुरु रामपाल जी महराज जी ने कहा कि बेटा आप चिंता क्यों करते हो मेरे रातियों मैं हूं ना आपके साथ हो जाएगा आपके अडमिसन उसके बाद मैं वह सब डाली नहीं थी मार्क सीट और टीसी मेरे पास था ही नहीं तो मै टीसी और वार किसीट तो हाई ही नहीं उसके बाद मेरे मेरे बाद ज़श्ट मेरी सहली थी वो गई तो उसका जो एक टीसी नहीं डाली ती उसके लिए उसको रिज्यक्ट कर दे तो सद्गुरु रामपाल महराजी की सरण में आने के बाद मुझे बहुत सारे लागु है ए जाता होगा किसके लोग में ऐसे करके तो सद्गुरु रामपल जी महराज जी आये और बोले कि बेटा देखो ऐसे हमारे ब्रह्मान करके एक बिंदु सा चांदी सा उसके बाद पूरा फैल गया पूरा आसमान में ये कि देखो निराखा रहा है हम देख नी सकते है ना अभाज बसकर सकते है उसको लेकिन वायू की पूरा प्रक्रती को दिखाया उसके बाद दिखाया, पूरे ब्राम्भान को खोल दिया, पूरे ब्राम्भान को खोला तो दिखाये कि देखो, ये सब का लोग है, ऐसे जाता है, जिसका ब्राम्भान है, उसी के लोग में ऐसे जुजाब करते हैं बेंजी बगत समाज को क्या संदेश दिना चाहते हैं? संदेश तो मैं कुछ दे नहीं सकती बस प्रातना यहीं है कि सभी भगत समास से सद्गुरु रामपल जी महराज जी के रूप में कभी परमात्मा आये हुए हैं सद्गुरु रामपल जी महराज जी ही विश्व में स्तासर नुकुल साधना बता रहा है जिससे हमारा कम्प्लीट मुक्छ होगा अता सद्गुरु रामपल जी महराज जी से नाम दिख छले कर अपना जन्म मरन का दिरगरोग कटवाए मैंने बहुत सारी चीजे देखी हैं जो मरने के बाद भक्तों के साथ और जगत सभी के साथ होने वाला अता आप सद्गुरु रामपल जी महराज जी से नाम दिख छलेंगे तभी आपका ये जन्म मरन का जो दिरगरोग है वो कटेगा मेरा जगत के सभी भाई बहनों से निवेदन है कि सद्गुरु रामपल जी महराज जी से नाम दिख छलेंगे अपना जीवन सफल करें जी धन्यवाद सब्सक्राइब आप सुन रहे थे जगत कुरु तत्वदर्शी संत्रामपल जी महराज जी के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजे हमारे वेबसाइट www.jakatgurur.org संत्रामपल जी महराज जी के शुब आशिवाद से पूरे विश्व भर में 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंद्र हैं जिन पर संत्रामपल जी महराज जी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880-541 8222-880-541 9222-880-541 10222-880-541 कर दो आए है, कर दो आए है, कर दो आए है.